क्योंकि स्वामी जी के व्याख्यान अगर आप ध्यान से सुने ध्यान से शब्द पर जोर दीजेगा ध्यान से सुने तो वो जितना प्राणायम और आसन के बारे में बताते हैं उतना ही बीच बीच में नियमों के बारे में बोलते रहते हैं आपने सुनाओगा वो बार बार कहते हैं खाना खाते ही तुरन पानी मत पियो एक घंटे के बाद पियो यह नियम अब आप इस नियम का पालन अगर नहीं करेंगे और आसन करते रहेंगे प्राणायाम करते रहेंगे पूरा लाग नहीं किलेगा क्योंकि महर्शी पतंजली खुद कहकर गए है कि आसन और प्राणायाम का लाग लेना है तो यम और नियम से शुरू करो तो यम और नियम पहला चरण है और समाधी अंतिन चरण है योग इसी के लिए है तो मैं आप से कुछ छोटे छोटे नियमों की बात करूँगा जो हम हमा मारी जीवन में ध्यान रखते हैं और मैंने खुद लगब बारे वर्षों से मैं ग्यारे वर्ष पहले स्वामी जी के साथ संपर्ग में आया है आप लोगों का संपर्ग तो अभी तीन-चार साल मुराना है मैं ग्यारे वर्ष से उनके साथ में हूँ जब उनका टीवी पे मुझे नहीं आता था तब की बात करता। तो उनके साथ रहकर मैंने तो घ्राई के देखा कि बहुत स्वामींगी थी उन िम्यापों के बारे में बहुत ज़्यादा ध्यान करते हैं और इसलिए वो बहुत ज़्यादा चुस्त हैं दुरुस्त हैं स्वस्त हैं मेरे बहुत सारे वित्र हैं अक्वार में काम करते हैं वो अक्सर मजाग करते हैं उससे वो कहते हैं कि हम बहुत दिन से एक नियूस चाहते हैं कि बाबा कब बीमार पुड़े और यह हम फ्रंट पेज में चाहते हैं मैं पूछा वह आपको इसमें क्या इंट्रेस्ट है तो पस ऐसे अख़ार वालों के तो इंट्रेस्ट यह होता है कि जो निगेटिव चीज है वो पहले जाबो अगर आप ठीक ठाक कोई काम कर लें तो अख़ार के लिए नियूस नहीं है लेकिन उस काम को करने में मार्कीट हो जाए गाली गलोज हो जाए तो वह बहुत बड़ी नियूस है अख़ार के लिए तो वह ऐसी बात करते हैं और यह बात उनको मैं कहता हूं कि बहुत ज्यादा पक्के से नियम का पालन करते हैं जिन नियमों का वो पालन करते हैं वो आप भी करो कुछ नियम मैं आपको बताओंगा सब तो नहीं बताओंगा क्योंकि 20 मिनट में सम्रुम नहीं है लेकिन कुछ नियम तो मैं जरूर बताओंगा आपको जिनका हर एक को प पहले आयूर्वेज चिकित्सा के कुछ महान लोगों ने बनाए हुए हमारी आयूर्वेज चिकित्सा में एक बड़े महान व्यक्ति हुए उनका नाम था महर्शी चरक सुना होगा आपने इन्होंने सबसे ज़्यादा काम किया रिसर्च किया इस बात पर कि जड़ी कुटियों से क्या-क्या विमारियां चीक होती है पेड़ पौधों से कौन सी विमारियां चीक होती है पेड़ों के पत्तों से कौन सी विमारियां चीक होती है उस पर उन्होंने सबसे ज़्यादा काम किया उसके बाद एक ऐसे ही व्यक्ति हुए महरशी शुष्रूप उन्होंने इस पर काम किया कि शरीर के किसी अंग में जरूरत से ज़्यादा अनवोंटिक जरूरत नहीं ऐसी कोई ग्रोथ हो जाए ऐसा कोई बड़ुतरी हो जाए ट्यूमर हो गया जैसे गांट हो गई इसको कैसे काट के निकाला जाए सरजरी इस पर सबसे ज़्यादा काम किया महरशी शुष्रूप और आपको शायद ये सुनकर आश्रे होगा खुशी भी होगी कि सरजरी का आविश्कार इसी देश में होगा बारत सारी दुनिया ने सरजरी भारत से सीखी ब्रिटेन ने फ्रांस ने जर्मली ने सबसे पहले सरजरी सीखी अमेरिका में तो बहुत बात में आई सरजरी और ब्रिटेन ने भारत से 400 साल पहले सरजरी सीखी ब्रिटेंग के डॉक्टर यहां आते थे और यहां भारत में आकर सर्जरी सीख कर जाते थे आपको सुनकर आश्यरे होगा आज से 400 साल पहले इस भारत में सर्जरी के बहुत बड़े विश्व बिद्याले चला करते थे यूनिवर्सिटी से हिमाचल प्रदेश है ना इसमें एक जगए है कांगड़ा यहां सबसे बड़ा सर्ज़री का मेडिकल कॉलेज था आज की भासा में में अगर कर necesario है ऐक और जगए है भरमौर हिमाचल में वहां कांगड़ा यहां एक तीसरी जगए है कुलूग वहां पर एक बहुत बड़ा केंदर था अगर हिमाचल प्रदेश का आज का नक्षा ध्यान पर रखा जाए तो 18 ऐसे केंदर थे हिमाचल में फिर उसके बाद महाराश्ट में, गुजरात में, राजिस्थान में संपूर भारत देश में सरजरी के 1200 के आसपास केंदर थे, 400 साथ पर यहां अंग्रेज आकर सीखते थे आपको सुनकर और खुशी होगी लंदन में एक बहुत बड़ी संस्था है, उसका नाम है Fellow of the Royal Society of London FRS आजकल हमारे देश में और दुनिया में FRS का recognition मिल जाए तो बहुत बड़ा डॉक्टर माना जाता है यह FRS संस्था की स्थापना उन अंग्रेज डॉक्टरों ने की थी जो भारत से सरजरी सीख कर गए और उन में से कई डॉक्टर्स ने मेमोर्स लिखे मेमोर्स लिखने का मतलब क्या होता है अपनी मन की बात तो जो अंग्रेज डॉक्टर ने मेमोर्स लिखे है उनको पढ़ें तो हैरानी होती है वो बोलते हैं कि भारत जैसे देश में इतनी उची तक्रीम के आधार पर सरजरी होती है आपको सुनके आशरयोगा 400 साल पहले इस देश में रहिनोप्लास्टी होती है रहिनोप्लास्टी आप समझते है शरीर के किसी अंग से कुछ भी काट कर नाप के आसपास के हिस्से में उसको जोड़ देना और पता भी ना चलिए 400 साल पहले रहिनोप्लास्टी स्टेश में होती है कई अंग्रेज अधिकारियों के मेरे पास डाइरी के पंडे है एक करनल कूप नाम का अंग्रेज हुआ करता था उसका हैदर अली के साथ संग्राम हुआ लड़ाई हुई थे करनाटक में 1799 हैदर अली ने उसको युद्ध में पराजित कर दिया हार गया हारने के बाद उसकी नाप काट दी है रणिये हमारे देश में ऐसा होता था कि नाप कटना सबसे बना अपमान तो हैदर अली ने उसको मारा नहीं वो चाहता तो गरदन काट देता उसकी क्योंकि वो पराजित हो गया था अंग्रेज, करनल कूप उसकी नाक काट दी और का तुम जाओ अग, कटी हुई नाक लेगे तो वो कर्णल बूट गुड़े पर भागा वहां से, कटी हुई नाक हाथ में खुन निकलता हुआ तो हैदर अली के राजी की सीमा के बाहर आके किसी ने उसको देखा कि उसके खुन निकल भागा है, नाक कटी हुई है, हाथ में है तब उसको पूछा ये क्या हो गया, तो उसने सच नहीं बताया उसने का मेरे चोट लग गई है, तो उसने का नहीं ये चोट नहीं लगी, ये तलमार से नाक काटे गई तो अंग्रेज बान गया जहां बात तो सही, तो उस व्यक्ती ने कहा थी, तुम चाहो तो अभी हम सरजरी करके तुमारी ये नाक जोड सकते, तो उसने का कि ये काम तो इंग्लेंड में कोई नहीं कर सकता, आप कैसे कर सकते, तो उनका हमको तो ये काम आता है बहुत अच्छन हुआ, बेलगाम नाम का एक शहर जहां पर ये बहुतना गटित हुई, उसका करीब तीन साड़े तीन गटे ऑपरेशन चला, उनाक जोडी गई, फिर उस पर लेप लगाया गया, फंतर दिन उसको वहां रखा गया, फंतर दिन के बाद उसकी छुटी हुई, तीन म तो ये जो सरजरी हमारे देश में विक्सित हुई, ये तो मैंने इक उधारण दे दिया आपको ऐसे ही, ये बहुत प्रयास किये इसके विए, महरशी शुशुरुत ने तब जाकर ये सरजरी भारत में फैले देगा, ऐसे ही हमारे देश में बहुत प्रयास किये महरशी चरक में तब जाकर सिastic सैस्टों कि एंनी चिक शाथा कि यह सी पुरानी है जितना पुराना भारत अतना ही पुराना है छिद कुराने हमारे भगवान राम व्राcidos कि यह शोंक्र या महादेव और मुठा बड़ा मुश्किल है लेकिन एक अंदाजा हम लगा सकते हैं कि राम जी के जमाने में आयुवेट जिवित्सा कूब अच्छे से चलती थी क्योंकि जब उनका रावण से युद्ध हुआ तो कहानी ये है कि लक्ष्मन जी को मुर्छा आई थी आज की भाशा में कहूं तो लक्ष्मन जी कोमा में चले गए थी कोमा मही होता है और वो कई दिल बेहोश पड़े रहे हैं तब उनके बारे में चिंता हुई राम जी को कैसे इनको ठीक किया जाए तो एक वैद्ध को लाया गया उनका नाम था वैद्ध वैद्ध शुषेल उन्होंने नव्ज देखकर कहा कि इनको बचाया जा सकता है इनके लिए एक दवा चाहिए संजीवनी बूटी बूटी का वने पेड़ होता है तो संजीवनी चाहिए कहां मिलेगी तो हिमाले पे मिलेगी तो कौन लेके आएगा तो अनुवन जी जाएगे अब हनुवन जी को पहचान नहीं संजीवनी क्या है तो परवत उफाल के ले गए फिर वैद्ध शुषेल ने संजीवनी को ढूड़ा उसका काढ़ा बनाकर लक्ष्वन जी को किलाया नाक में सुभाया तब वो कौमा से बाहर आये थे इससे पता चलता है कि कोमा से बाहर आने के लिए उस समय चिकित्सा हुआ करती थी आप जानते हैं एलोपैथी चिकित्सा में कोमा से बाहर आने के लिए कोई दवा नहीं जबकि साड़े सब्त्रे लाख साल पहले इस देश में कोमा से बाहर आने की दवा थी आज भी है आज भी आयुरुवेट में 40 से ज़्यादा दवाएं हैं जो व्यक्ति को कोमा से बाहर लाती है एलोपैथी वालों के पास एक भी दवा नहीं है सारी दुनिया के करोणों करोणों डॉलर की रिसर्च करने के बाद भी कोई दवा नहीं है अगर एलोपैथी के डॉक्तर से कोई ट्रीक्मेंट करा रहा है और वो कुमा में चला जाए पेशेंट तो डॉक्तर एक ही बात कहता वेट एंड वाच वेट एंड वाच इंतजार क लिए कितिशापाट्यथी आज वी कितनी उची है और साड़े सत्रे लाग साल पहले भी कितनी उची थे और ये वही चिकित्सा प्रद्धिती है जिसको आयुरुवेट कहा जाता है आयुरुवेट चिकित्सा प्रद्धिती के तीन भाग है पहला भाग है जड़ी मूपियों द्वारा चिकित्सा पेड़ पौधों द्वारा चिकित्सा, फल और फूल के द्वारा चिकित्सा, ये एक भाग है, दूसरा सरजनी के द्वारा चिकित्सा, शल्य चिकित्सा, ये दूसरा भाग है, और दीसरा और आखरी भाग है, खान पान, पत्थे अपत्थे और यम यम के आधार पर चिकित्स तो पहली जो चिकित्सा है जडी, बूटी, बेड, बौधे, फल, आदी, इनके मास्टर थे, पंडित थे, महर्शी चरण, दूसरी वाली जो चिकित्सा है शल्ले चिकित्सा, उसके पंडित थे, शुशुर, महर्शी शुशुर, और तीसरी वाली जो चिकित्सा है, यम, नियम खान बांके नियम इसके चिपित्सक सबसे बड़ेते महर्शी पाग बढ़ते हैं दियाएगा हमारी आयुर्वेट चिपित्सा का जो मूल सिध्धान्त है वो जान लेना चाहिए सिध्धान्त ये है कि कोई व्यक्ति बीमार कप पढ़ता है और कोई व्यक्ति स्वस्थ कब रहता है वीमार कोई व्यक्ति तब पढ़ता है जब उसका वाद पित्थ और कफ तीनों असमान होते हैं असंतुलित होते हैं और कोई भी व्यक्ति स्वस्थ तब रहता है जब वाद पित्ट कफ तीनों उसके संतुलित होते हैं तो वाद पित्ट कफ तीनों का संतुलन अगर है तो जीवन में आपको कभी रोग आएगा नहीं और अगर वाद पित कफ में असंतुलन है तूट फूट है तो हमेशा रोग आने वाले हैं और आप परिशान हो जाने वाले वाद के असंतुलन से हमारे शरीर में अस्सी रोग आते हैं अस्सी आठ और शूने एटी पित के असंतुलन से हमारे शरीर में 40 रोग आते हैं चार और शूने 40 और कफ के असंतुलन से 28 रोग आते हैं सबसे कम कफ के रोग हैं सबसे ज्यादा वाद के रोग हैं पित वाला बीच में कफ के रोग क्या क्या है मोटे मोटे कुछ रोग बताता हम ताकि आपको पता रिछे मोटाबा होना है कफ का सबसे ख्राब रोग तब सबustom एक में थाइराइड बढ़ता है, एक में बढ़ता है, कफ की सबसे खराब समस्या है, सर्दी होना, जुकाम होना, कफ की सबसे बड़ी समस्या है, खासी होना, बल्गम जमा होना, कफ की सबसे बड़ी समस्या है, आखों में मोतिया बिंद होना, जिसको आप कैटरेक्ट कहते है ये कफ की समस्या है कान में सुनाई नहीं देना ये कफ की समस्या है नाक से हमेशा पानी वहना नजला होना ये कफ की समस्या है कान में से पानी आना ये भी कफ की समस्या है आँखों को अलाल हो जाना कफ की समस्या है आपों के आसपास काला घेरा हो जाना कफ की समस्या है जिसको डार्क सत्किला अच्कल करा जाता है हमारे चेहरे पर फोड़े फुंसी हो जाना या तो कील कुहां से हो जाना कफ की समस्या है चेहरे की तो अचाकर रंग बदल जाना कफ की समस्या ऐसे कफ के 28 रोग यहां से लेकर मस्तिश के आखरी हिस्से तक इस इलाके की जितने रोग आप जानते हैं वो सब तुफ के रोग हैं सब किसे अब छादी से लेकर और जंगा तरड़ यहां जितने वी रोग आ जानते हैं वो सब पित्त के रोग गैस बनना, एसिडुटी होना, हाइपर एसिडुटी होना, अलसर होना, फैप्टिक अलसर होना, खाते समय मूँबे पानी आना, या मूंका पानी बिल्कुल सूथ जाना, बार बार डकार आना, खट्टी डकारे आना, धिच्किया आना, ये सब पित्त की समस्या हैं, पित्त के और इनकी संख्या 40 है यह चाती से लेकर जंगा के पीच वाले इलाके के रोग हैं सब पित्त के खिट्टी खराब होना लीवर खराब होना खिट्टी में स्टोन होना लीवर में सूजन होना यह सब पित्त की समस्याएं और खराब रोगों के नाम दोता हूं जॉन्निस होना पीलिया होना हैपटाइटिस होना यह सब पित्त के रोग हैं कई तरह के बुखार पित्त की समस्या है और यहास लेकर और आखरी पॉइंट जो आपका है अभूठे का इस इलाके के जितने भी रोग हैं वो सब बात की समस्यार के गुट्मे दुखना गुट्मे के नीचे का तल्ली दुखना गुट्मे में एठन होना क्रें खोना तरह-तरह के आए सब बात की रोग हैं मैं बोला आपको 80 उसके बाद पित के हैं 40 और सबसे कम कफ के रोगे अब आपको जिन्दगी पर एकी चीज ध्यान रखनी है कि वाद पित कफ तीनों संतुलिप रहे आपके तो आप रोगी नहीं को सकते तो आपको करना क्या है वाद पित कफ तीनों को संतुलिप रखने के लिए महर्शी सब्सक्राइब YouTube जीवन में पालिए हैं और में के उनका घॉल ऑध ही यह चाने कि पानी नहीं पी नहीं पेता हूं सब्स 보시 conecteNay जिस तरह से मैं बताता हूं कि यस वह मैंने भाशान कर और के बोल दिया वह हुना की सूंदिट ऐसे नहीं लिखा है वो जनांते विषक वाही कि ऐसे लेखा एक वो जनांते वने वोजन के अंत में विशा के जैसा वारी वारी मानी पानी पोजन के जैसा है यह सूर्थ मतलब बुज़ा के अंजुब बाजी ना भीए मैंने सरल कर दिया जह अब प्यों लाग है कारण उसका लोगत है कि हम जब खाना खाते हैं खाना सारा केट में कठा होता है एक स्थान है उसको जठर कहते हैं जठर इस्थान पे खाना जबाता है तो अपने आप अगनी जलती है उसको जठर अगनी कहते है खाना खाते ही पेट में अगनी है वो जठर अगनी जलती है तो खाना पच्छता है अगनी नहीं जलती तो खाना नहीं पच्छता है तो आपने खाना खा लिया पे अगनी बुझ गई तो खाना नहीं पचेगा तो खाना सड़ेगा और सड़ा हुआ खाना एक सौटी बीमारियां पैदा करेगा सबसे ज़्यादा बीमारियां इसी में आती इसलिए बागवट्टे जी ने पहला सूत्रिय लिखा वो जनानते मिशमवारी कगाने के बाद पानी एक हैं तो आप बोलेंगे और कपी न घाना जब आप आक खाते है तो आगनी जनने की जो क्रिया है वह सवरों कर देशानधे तक करते हैं है कि हमके पारद अगनी जननी की क्रिया ऐग घंते-खक्रिया और शचाान पूल्भान को में खानी confirm कि घाया है उसका वह सभानना शुरूब होता हुआ तो यह इस बंने की क्रिया लगवब और एक से दका श्रण Still लैंति क्या हुसा होता है का माश मज्ञा रक्त वीद्य मल मूत्र अस्ति और मेद बनने शुरूब होता है और यह पांच दिन तक छार्ब है था है कि आज का खाना पांच दिन तक डाइजेस्ट होता है, अभी खाया तो पांच दिन तर है, और इस पूरी क्रिया में हमें जो सबसे महत्यों की बात जाननी है वो ये, कि सबसे ज़्यादा और सबसे आसानी से बनता है मास, और सबसे कम और सबसे देर में बनता है वीरे, मास सबसे ज़्यादा, वीरे सबसे कम, आपको सुनके ताजुग होगा, बारुबटी जी ने एक जगे लिखा और आज की आध्मिक विज्याद में उसको सित्य किया, वो ये है कि आज तारीक 19 जुलाई को आप जो खाना इसका वीरे बनने के लिए एक महिना खर्च होगा, अगले महिने 20 अगस्त को बनेगा, आज जो खाया, 30 दिन लगते हैं, और सबसे कम बनता है, सबसे ज़्यादा समय लगता है, सबसे कम बनता है, इसलिए आयूबेत में कहा गया, वीरे बहुत कीमती है, इसलिए उसको नश नहीं कर सकते, इसलिए ब्रह्मचर पामिन करने की कल्पना इस देश में, यह मैंने इसलिए जानकारी दी कि आप योग सिक्षत हैं, आपको पता होना चाहिए, कभी कोई बात आजाए तो आप समझा सकते, तो हमने खाना खालिया, आग जली, खाते को पचाने के लिए, एक गहंटे, तीस मिनट तक जलेगी, तब तक पानी अगर आपने पिया, तो आग बुझे बग़े, और बुझेगी तो फिर आगे की क्रिया रुखेगी, इसलिए आगे की क्रिया ना रुखे, आग ना बुझे, तो सरल बात कहीं गई, खाना खाने के बाद पानी ना पिये, ए गंटे से जब्रक वाय। तो आज के बाद आप सभी से प्रार्फना हैं आप योग सिक्षक हैं या योग साधक हैं, धोनों को यी मेरी प्रार्फना हैं कि इस नियम का पालत हैं। खाना खाने के एक घंटे से देड़ घंटे के बाद पाने के एक घंटा किसके लिए और देड़ घंटा किसके लिए दो शब्द मैं बोल रहा हूं एक से देड़ घंटा एक घंटा उनके लिए है जो एक तम स्वस्त है जिनको लगता है कि आप वह स्वस्त हैं उनको कोई तकलीव उनके लिए एक लगता है और बीस्त abonnue को देड़ कशन है और द। देदें से लेकिन देड़ेगंद्य के बाद प्यरुसरी गॉल जाकी टर वीक्त वर एक और ग्रभर की आएगी इसलों खाना चैनल का ठापनेंदी बिना भाशी कोपे आ हैं तो एक ड़ले गंडे के बाद रस बनना है तो पानी पेलेज़ेए तो पानी पीने का यह नियुम है मैं फिर से दोराता हूँ खाना खाने के एक से गेर गटे के बार पानी पीए ठीक है अब इसमें आप प्रश्ण कर सकते हैं कुछ कि खाना खाने के पहले पीएं क्या खाना खाने के बीच में पीएं क्या खाने के पहले पानी पी सकते हैं आयुन में कहा गया 48 मिनट पर लेको क्यों जब आप पानी पीते हैं तो पेट में पानी जाता है तो पानी का अंतिम इस्थान है मूत्र पिंड पहला इस्थान है जहां से ये जाना शुरू होता है अंत में आता है सारा पानी मूत्र पिंड में, फिर उसके बाद ये मूत्र के दौरा बाहर मिकलता है, तो मूत्र पिंड में पानी पहुचने के लिए 48 मिनट लगता है, तो आप खाने के पहले 48 मिनट में पानी पिर सकते हैं, बीच में पानी कप पिए खाने में, जब आप दो अन्न का खाना काई गेहूं की रोटी खाएं और चावल खाएं दो अन्न का खाना है तो आप गेहूं की रोटी खाने के बाद और चावल खाने से पहले थोड़ा पाली कि पें कितना पी हैं तीन चार घूट बस जाना है और इसमें आखरी जनकरी कि खाना-काने के बाद अगर सच में प्यास लग रही है तो क्या पी तो आई वे इतने कहाँ या तीन चीज़े पी सकते हैं दही की लस्टी पिए खाना खाने के तुरनबाद दूद पिए गाय का हो तो बहुत अच्छा और जूस पिए फिल के रस पिए खाने के तुरंग बाद अगर प्यास लगती है तो जूस पी सकते हैं, लस्टी पी सकते हैं और दूद पी सकते हैं, जूस पीने का समय है सबेरे के, लस्टी पीने का समय है दूपहर को, और दूद पीने का समय है रात को, तो जूस पीना है सबेरे खाने के बाद माने प्रेट सब्सक्राइब और दूद पीना है रात को माने दिने तो यह पूरा हो गया समझ में आ गया कर लेके बस आदत बदली है आपको बागवट्टी जी यह कहते हैं कि जोड़ इस नियम का पालन करें एक सो तीन बीमारियों से जीवन भर बचेगा अब बताओ कि इतना सस्ता सोदा एक सो तीन बीमारियां एक तरफ और यह छोटा सा नियम एक तरफ है तो आप ध्यान रखिए इस नियम का दूसरा नियम है पानी जब भी पिये हैं घूट भरके पिये हैं सिप करके पिये हैं जैसे चाय पीते हैं जैसे कौफी पीते हैं गरम दूट पीते हैं ऐसे पानी पी ऐसे कभी भी पानी ना पियें गिलास लगाया और लगातार पिया ये गलत तरीका है पानी पीने का तरीका है एक घूट पिया थोड़ी देर रुकें एक घूट पिया फिर रुकें फिर पिया फिर रुकें फिर ऐसे पानी पिया इसका क्या लाव है मुँ में आप जानते हैं लार वगती है ये लार जो है ना पेट की तेजाब को शांत रखती है पेट का जो तेजाब है वो ऐसी दिख है विज्ञान की भाशा और मुँ की लार जो है वो एलकिलाइन है चारी है तो ये चार है यहां अमल है अमल और चार ब अजय के लिए ऊच्वाई टोड़ा थोड़ाल करें के अ कि आयूर्वेट में खिए कि विम्हीं सब्सक्राइब और तो दिए की संबाब दाने हैं दुनिया के सारे खराब रोग जैसे कैंसर जैसे डाइबिटीज जैसे ब्लड प्रेशर बहुत तेज होकर हर्टेटेक आना ब्लड प्रेशर बहुत जादा बढ़कर ब्रेन हैम्रेज हो जाना ब्लड प्रेशर बहुत जादा बढ़कर पैरलेसिस हो जाना ये सुख खराब बीमारियां एसिडिटी से शुरू होती है जब रक्त में एसिडिटी बढ़ती है तब ये बीमारियां अपने चरम पर पहुँचते है लेकिन रक्त में एसिडिटी बढ़ती कहां से है उप पेट से बढ़ती है पेट में ऐसे दिती कम पढ़ेगी, जब आप घूत घूत पानी नहीं पिएगे, तो लार बार बार अंदर नहीं जाएगी, तो समस्या आएगी, इसलिए आयुवेद में कहा गया, पानी घूत घूत पिएगे, तीसरा नियम है, सबेरे सोकर उठें, सबसे पहले पानी तो जो गहाँ पान जोकरते हैं, जो घूति हुषा पानी प्यान, सबेरोध्य सबेम पान की वस एंपानी में कह सकता आप ता कि आप द्री वासी हों अप्यों सबेरे साड़े चार बॉजे में सब्षा नहीं हaggi को पानी पिने ऑसे पंद्री और प्षल कूला ने वीगे दित सोना तो स्वर्ग की बाद कल्पना की बाद संभविन इसलिए मैं कहता हूँ जब उठें तो पहले पानी आपकी जब दिन हो जाए जब सबेरा हो जाए उठते ही पानी कम से कम टीम गिलास बिना प्यास के गूट-गूट भर के कोई कहे बाद मुँवे लार बनी को जमा है गूट-गूट पानी पी लेंगे सब लार नीचे चलेंगे दूसरा फाइदा उठते ही आप पानी पिएंगे तो पानी सारा बड़ी आंथ में जाएगा बड़ी आंथ में मल फसा रहता है लार जिम जिसकाई में तो मन को बाहर निकालेगा जैसे ही पानी मल को निकालना शुरू करेगा प्रेशर एक लम बनेगा आपको आप तुरेंट टॉलेट में जाएंगे और पांच मिनट में फ्रेश होगे वापस आईवेज में कहा गया कि जो सबेरे एक बार मुक्त हो जाते हैं मने फ्रेश हो जाते हैं मने जिनको सबेरे एक बार पूरा खुल कर पेट साफ हो जाता है उनकी जिन्दगी में कोई रोग नहीं है इसलिए सुबह उठते ही पानी पीना बहुत ज़रूरी दाग साफ करना नहीं है पहले पानी पीना है दाग साफ करना है तो रात को करें और उठते ही पानी कि चौथा नियम है धंडा पानी कभी भी नापियाग कितनी भी प्यास लगें कितना भी गला सूथ कितनी भी गर्मी पड़े ठंडा पानी नापनी की समस्या ये है कि पानी जब बहुत ठंडा होता है तो तापमान उसका 10 दिगरी के आसपास फ्रिज का पानी अगर आप नापेंगे थर्मामीटर से 10 दिगरी बरफ डाला हुआ पानी नापेंगे 4 से 5 दिगरी इतना ठंडा पानी आप पेट में डाल रहा है जिसकी गर्मी है 37 दिगरी सेंटिट पेट गरम है पानी ठंडा है गरम पेट में ठंडा पानी डाली जगडा शुरू होगा जगणा क्या होने वाला है या तो पानी पेट को ठंडा करें या पेट पानी को गरम करें अगर पानी ने पेट को ठंडा कर दिया तो पेट के अंदर का सब ठंडा हो जाए पेट ठंडा होते ही हिरदय ठंडा होते ही मस्दिश्क ठंडा मस्दिश्क ठंडा हो गया तो आप ठं कैसी विचित्र दुनिया है, जब तक शरीर गरम रहता है, सब आप से लिपट लिपट के बैठेंगे, जैसे ही आपका शरीर ठंडा हुआ, लेके जाओ, हटाओ, जल्दी अर्थी लगाओ, जल्दी शम्शान घाट लेके जाओ, एक मिनट बरदाश्ट करना मुश्किल हो जात और जितना देर में हो उतना ही खरा, जिनका अंतिम संस्कार जल्दी नहीं होता ना, उनी को कहा जाता, कुट्टे की मौत मरा, क्योंकि कुट्टे का कोई अंतिम संस्कार करने वाला नहीं होता, ये जो कुट्टे की मौत का मौावरा है ना, ये उनके लिए है, जिनका शरीर थंड़ा होने के बाद गंटों पड़ा रहता है अभी तो आप जान पूच के रखते हैं वर्फ की सिल्लियां लाकर रखते हैं अब मजबूरियां है बेटा अमेरिका में हैं बेटी कनाडा में हैं तो आप कैसे आएंगे जब तक नहीं आएंगे तब तक रखना पड़ेगा शास्त्र के विरुंत तो आपको मैं धू समझाना चाहता हम वो यह शरीर कम थंड़ा मत से गरं रखे दो नहीं इसके लिए खंटा पानी 비間 पूंजिव नहीं तो क्या होगा ठंडा पानी बार बार पीते रहेंगे शरीर में तक्रीफ है शुरू होगी उसकी सबसे बड़ी तक्रीफ क्या होती है कि जब बहुत ठंडा पानी आप पी लेते हैं तो शरीर का जो पेट है वो पानी को गरम करता है पानी को गरम करने में पेट को होगा शरीर का सारा पून पेट में जाने लगे तो बागी अंगों को खून की कमी पढ़ जाएगी और वो खून की कमी हमेशा के लिए कोई डैमेज कर गया इसलिए आयुवेद कहता है कभी भी धंडा पानी गल्ती से भी नाम ले ठीक है चार नियम हो गई पाच्वा नियम है हमेशा खाना खाएं तो चबा चबा कर खाएं इतना चबाएं जितने आपके दात आपके 32 हैं तो 32 बार चबाएं ताकि अच्छे से लाग मिलकर अंगर जाए और अच्छे से खाना पच्छे इसके बाद छटा नियम है कि खाना जब भी कि जमीन पर बैठ्ट पर चयांग है मैं घघिन कि मपरने से अगली हो लुगी की तो इस लिए भी उसके आगे का साथवा नियम है दुपहर को जब आप खाना खाएं तो आराम जरूर करें कम से कम अलता है इसमें क्योंकि दुपहर को खाना खाते ही हमारे शरीर का ब्लड प्रेशर बढ़ता है एक तो सूरज की दूप होती है दुपहर को और अंदर की गर्मी दोनों मिलाकर ब्लड प्रेशर बढ़ता है बीबी बढ़ेगा तो आराम ही करना पड़ेगा काम नहीं कर सकते हैं तो दुपहर का खाना खाना आराम करें सबसे अच्छे आराम करने की उत्रा होती है लेफ्ट साइड में लेटना बाई तरफ करवट लेके लेटना इसको वांग कुक्षी ज्यादा नहीं लेटना फिर बुटा पा आता है अड़तारीस मिरट तक लेटना तो अच्छा है उसमें नीद आजाए तो ले लेना ज्यादा लेंगे नीद तो फिर बुटा पा लेए इसलिए ध्यान उसका रहना इसकी आगे का आगए का आगवा नियम है कि रात को खाना कशी के दो गूंटे तक आराम नहीं करना दो गूंटे बादी करते हैं रात के खाने के बाद पैदल चलना वहства जूरी है एक उचा दगूद कुछ और कृद क्रण करने प्र्लोड उनीद की Northeast कौकि रात को ब्लेट प्लड क्रेशर को है को और कम ब्लड प्रेशर में आराम कर कि उचे ग्लट प्रेशर मैं एक आराम करना फतर लगी मैं आराम करना करना विशनाओ रात को दो गंदे बाराम करें दुपहर को तुरंट अराम करें कि इसके बाद का आग आप नवा नियम है नाइथ कि आ जब खाना खान तो दो छीजों को ध्यान रखें एक साथ ऐसी नाख जो एक दूसरे के भी रोगी, धंडा गरम साथ में ना खाएं, दूद और दही साथ में ना खाएं, उड़त की दाल और दही साथ में ना खाएं, खटे फल और दूद साथ में ना लें, कढधल की सबजी के साथ दूद ना खाएं, कच्छी पे आज खा रहे हैं तो दूद नह कि आपको थोड़ा जटका लगेगा ये क्या बोल दिया क्योंकि रायता तो बिना नमग के बनता नहीं है बात ऐसी है कि ये जो दही है ना ये जीवानों का घर है अगर आप लेंस लगा के देखेंगे तो दही में लाखों जीवानों होते हैं अब लोग अंग्रेजी में उनको लेक्टो वैसिलाइज करते हैं ये जीवानों जीवित चाहिए प्रेट को आप दही में एक चुट की नमग डाल दीजे सब जीवानों एक प्रेट में मर जाते हैं अब मर गए तो दही खाया वो बेका इसलिए जीवित जीवानों दही के संख्या बहुत तेज बढ़ती है गठती है बड़े हुई संख्या के जीवानों आपको चाहिए आखरी नियम है माताओं के लिए यह नियम है विशेश्रों से घर में खाना बनाते समय कोई भी बरतन ऐसा इस्तेमाल ना करें जो चारों तरफ से बंदू हां हमेशा खाना ब बंद है तो भी चलेगा पूरा बंद ना हूँ क्यों बाहर की हवा खाने को बनाते समय अंदर प्रवेश करनी जरूरी है बागवटी ची ने कहा कि बोजन को पकाते समय सूरिका प्रकाश या पवन का इस वर्ष दोनों में से कोई एक चीज आवश्यक है या तो बोजन बनत प्रेशर कुकर में खाना मता है और आप गुकर भागवटी जी के जवाने में नहीं था लेकिन नियम उनोंने तभी लिए उन friend realizes कि यह आद्मी किसी किन बना लेगा इसको अब ये बात मैंने मज़ाइक में कहीं लेकिन ये बड़ी गमधीर बात है। ये प्रेशर कुकर का चक्कर बड़ा खराब है। आप जानतें प्रेशर को कर अलुमिनियुम का है। अलुमिनियुम दुनिया का सबसे खराब मेटल है धातु है खाना बनाने के लिए और पकाने के लिए। मैंने एक सर्वे किया था आस से दस साल पहरे कि गरीबों को सबसे जादा अस्थमा दमा और टीवी क्यों होती है गरीबों को उस सर्वे का रिजल्ट आया कि सारे गरीब लोग अलुमिनियुम के वरतन में खाना बनाते हैं और खाते हैं यही उनके दमा और अस्थमा का कारण पर्टी भी खर्था। अब हमने घर में अगर लाया है प्रशर मों कर तो यह भी तो दमाऊ रस्थमा की बीमारी ही है आप इसे न इसके माल यह तो इसकी जगे क्या करें बहोने में बनाएं दाल कढ़ाई में बहोने में मैं सबको यह सुझाओ देता हूँ प्रेशर को कर हटाते हैं बिटी की हांडी ले आए कि बहुत सस्थियां कि फच्व की इसके और हांडी में दल पकाएंगा नान एफटार केस्त में अभी आसी ही चलता है हांडी में धूद्ध बनाया जाता है और दूद्धाक można तो एकदम लाल सुर्फ हो जाता है वो धूद का स्वाद ही अधर होता है हाडी में हाँ बता तरह उपी गैस पे कैसे चले की हाडी हाडी में दही भी जवाया जाता बहुत अच्छा स्वाड आप कभी कलकत्ता जाएं तो वह मेठा दही जरूर का कलकत्ता वाले उसको सब्सक्राइब ठेश रुज Allऄ तो पेस्की न हातों मड़ाइ से बड़े फाइव स्टार में विश्टी धुक्तता अंक्र ह कलकत्ता वे तो सस्ता है लेकिश्टा फाइव स्टार होटले वही 500 500 र रुप्य निएक और अब तो फाइव साатов में अगरम लेकिन एक कटोरी 240-250-270 ये कीमत है 250 में तो कम से कम 10 हंडी आते हैं लोग जाते हैं वहां खाने के लिए हांडी की दाल लेकिन घर में हांडी लाके क्यों नहीं पकाते हुआ तो आप कहेंगे गैस पे नहीं चलेगी बहुत अच्छे से चलेगी हांडी को गैस पे चलाने का सबसे सरग उपाय है गैस को धीमा रखो कभी भी तेज गैस किया तो हांडी चटक जाए हलकी आच रखो तो हांडी कभी ने ढूट और मानलों ढूट भी गए तो दूसरी ले ले लेना कौन सी ऐसी आफ़त है हिंदुस्तान में डेड़ करोड कुमार हैं जो ये बनाते हैं वो भूखमरी के शिकार हैं क्योंकि आप खरीदते ही नहीं उनकी हांडी आपने तो कुकर लाला के कुमारों को बेकार रेफ्रीजरेटर ले आए तो घड़े बिखने बंद हो गए उनके जब से कुकर आगया उनकी हांडिया बिखनी बंद हो गई प्लास्टिक के गिलास आगए तो खुल्लड बिखने बंद हो गए उनके हमने बोंबत्ती लगाना शुरू कर दिया तो दिये बनने बिखने दीपक बिखने बंदो गए देड़ करोड कुमार गुत्मरी के शिकार है इसलिए वो सरकार से कहते हमको आरक्षन चलिए क्योंकि अब उनका काम धंदा तो तूट रहा है तो आप उनकी थोड़ी तो कुछ खरीदो उनका तो उनकी जिन्दगी चले उनका रोजगार बढ़े तो सबसे आसान है कि हांडी खरीदना शुरू कर दो दाल चावल उसमें बनाओ और वही खाओ इसका सबसे बड़ा फाइदा जो मैं कहना चाहता हूं वो ये कि आप जाते हांडी मिट्टी के और सबसे ज्यादा फॉस क्वारस है केलशियम और फॉसक्वारस हमारे शेर का सबसे महत्तों कैमिकल में केलशियम के शरीर नहीं हो सकता नाफ फॉसक्रोदन हसे चाहिए चाहिवा नие फ्रौ बेंट Carne अच्वाद चाहिए हमको आरेन शाल यंज्टी में हैं मेगनिशियमっ चाहि फो वैंटी में तलसली टीव लैनरी और यह कम पढ़ जाए को दोक्टर लिखके देता केल्शियम सेंटे उसकी गोली खाओ तो खाते हो आपके मिट्टी और वो खाते हो सेकुड़ों रुबए खर्च करते हो और फिर भी गारिंटी कुछ नहीं है कि उससे कुछ फाइदा भी हो जाएगा उससे अच्छा यह है कि मुफत की मिट्टी की अच्छा केल्शियम जिसमें है मिट्टी में उसमें दाल बनाके खालों विग्यान तो यही कहता है तो आप अगर करें तो आज से अपनी घर में बदलाव कर लें मिट्टी की हाड़ी खरी लें फिर आप गहेंगे खाना बहुत देर में बनेगा पहले बनाके देखा अच्छा रहे तो अच्छा रहे तो कौन बड़ी बात है कि मैं अभी थोड़े दिन पहले मंद्रास देया था चिन नहीं वहां भारत का एक बहुत बड़ा समू है जैसे आपने नाम जुना हीरो होंडा ऐसे दक्षन भारत का गुरूप है टीवीस सुन्दरम टीवेस मोटर प्रसाथ में चावन वगरा वगरा और वो खिला तो मैंने आश्यर से पूछा आप करोड़ पती आदमी पर बिट्टी की हाडी में दाल चावल खाते हैं तो उनकी पत्ति ने पता क्या उंतर दिया वो तो भगवान कृश्न भी खाते हैं मैं पूछा वो कैसे आपको वालू है जगनात्पुरी के बंदिर में क्रश्ण भगवाद को प्रसाद मिट्टी की हांडी में चलाएगा तो सुन्दरंग्रुप की जो मालकिन है वो मुझे कह रही है कि जो क्रश्ण भगवान मिट्टी की हांडी में खा सकते हैं तो हम तो उनके भक्त हैं ना हमको क्यों नहीं खाना चाहिए तो मैंने का आप तो 40,000 क्रोड का बिस्निस चलाती है आपके पास टाइम इतना कहा है कि इतनी धी देर खानहा बनातश हूंका उपनिक जो उन्हों ने कहा है ये 40,000 क्रोड या 4,000 क्रोड किसी भी काम के नहीं हैं जिस दिन शरीर बेकार हो इतना इंटलिजेंट उतर आपको सुनने को कम नहीं उन्होंने का यह 40,000 क्रोड या 40,000 क्रोड किसी काम का नहीं जब शरीर काम ना करें तो यह पैसा है किसके लिए हम शरीर स्वस्थ रखें इसके लिए तो सारा हम सरंजाम जुटा रहे हैं और स्वस्थ रहने का सबसे असन तरीका है फिट्टी की हांडी की दान चावल वगरा मगरा खातिरों तो करोड पतियों के घर में अगर यह हो सकता है तो आपके घर में भी हो सकता है करिए दिल्ली के बहुत सारे कुमार आपका इंतजार कर रहा है कब आप उनको और करें और कब वो अपनी हांडियां बेचने के लिए आपकी मदद लें और अगर आपने सच में इनका उद्धार कर दिया तो इनकी जो दुआएं मिलेंगी आपको वो आपके जिंदगी के हर काम को पूरा करें सवामी जी के यहां से ऐख कारिक्रम शुरू हुआ यह कारिक्रम शुरू करने से पीछे की बूमी का क्या है प्रश्ट गूमी क्या आप दैसंद मेत तो बार-बार आपने उनके मूंँ से यह सुना होगा कि योग और प्रानायाम उनके जीवन का आखरी उ मूप में लिया है उद्देश तो कुछ दूसरा है उद्देश क्या है वो चाहते हैं कि भारत देश फिर से सोने की चलिया बने और विश्व गुरु के इस्थान पर इस्थापित हो यह उनका आखरी लक्ष है योग और प्राणायाम साधल है साध्य यह है कि भारत फिर से सोने की चलिया बने अब जब यह प्रशन उठता है कि भारत फिर से सोने की चलिया बने और विश्व गुरु के इस्थान पर हो तो इसका सीधा सा उत्तर है कि भारत कभी सोने की चलिया था या रहा होगा फिर से तो तभी बनेगा ना पहले कभी जहां होगा कामी दयानन जो आरे समाज के इस्थाफ़ते जिनों ने आरे समाज की इस्थाफ़ना की जिए भवन में हम बैठे स्वामी दयानन जी ने एक वाक के लिखा है बहुत बहुत गहरी बात रही कि भारत वो पत्थर था जिसको छुने के बाद कोई भी पारस होता था क्योंगी स्वामी दयानन जी के बारे में तो ये बात बिलकुल निर्विबात कही जाती है कि वो कोई чीज असथि नहीं लिखते असथि कभी बोला नहीं असथि कभी लिखा नहीं और हमेशा जीवन में दूसरों को उपदेश धिया कि सत्य को ग्रहर करना और असथि को इसके पीछे राज होगा एक पाल मैंने हैं ये बात मेरे गुरू से पूछी मेरे गुरू थे उनका नाम था शरी धर्योंपार वो बहुत बड़े जिहासकार थे उनका जन्म मुझफर नगर जिले में हुआ और उनकी पढ़ाई लाहौर में हुई थी और बाद में वो र्टाइब अगिरा ऋगयरा हो गए तो भारत वामसावें मेरे वो गुरू थे एक बार मैंने का की स्वामीस दियानम्त जी हैसा तो रही किष्ए तो сवली के पालब कि भारत थो सवामांस से कि प्रमान कि दी लगे तुम्हारे जैसे आदमी की यही गड़बड़ी है मैंने का मेरे जैसे मतलब तो उन्हें का जो आधुनिक सिक्षा लेकर निकले हुए लोग है ना इनके जीवन में एक ही गड़बड़ी है कि वो अविश्वास पहले करते हैं विश्वास बाद में और यह जो बिना पढ़ा लिखा आत्मी होता है ना उसकी यह खुश किसमत यह और खूबी है कि वो सबसे पहले विश्वास करता है अविश्वास कभी नहीं करते हैं इसका मतलब इस पढ़ाई लिखाई में हमको खराब करिया है अविश्वास ही बनाए हम जल्दी भरोसे नहीं करते किसी चीज में मुझे भी नहीं होता क्योंकि मैं भी इसी आदुलिक सिक्षा में से पढ़कर निकला हूँ तो मैंने मेरे गुरू से का कि मुझे तो होता न लंदन क्यों तो उनका सब प्रमाण वहीं पर हैं भारत के सारे प्रमाण वहां हैं तो फिर तब से मेरे दिमाग में यह बात बैठ लेए और फिर मुझे लंदन जाने का जब चांस मिला मौका मिला तो मैंने वहां वो प्रमाण देखे लंदन में एक बहुत बड़ी है वहां भारत के बारे में लाखों देश्टावेच लाखों की संगया और लंदन शहर में और एक दूसली करें उसको बिटिश मीजिम लाइब कर्या वाहां पे घा ब भारत के दो 30 प्रटिश मुजियम लाइब्रेडी के हैं थोड़ा सॉर्बोन की एक बड़ी लाइब्रेडी है फ्रांस में वहां के हैं ऐसे अलग लग जगे के कुछ दस्तावेज हैं संध्या लगवक पचास हजार हैं लेकिन लाखों में दस्तावेज बहाएं जो यह बताते हैं कि भारत क देश था अंग्रेजों के आने के पहले हैं अग्रेजों के आने के पहले यह देश कैसा था एक दस्तावेज का जिक्र करता उंग्रेज कि भी इस अन्टावेज को फस्त और विवारेटा उसका नाम था विलियम विलवर्फोर्स साड़े तीन घंटे वो भाषन देया उस भाषन में वो भारत के बारे में जिक्र किया उसमें भाषन की शुरुआत की थी how to kristianize India भारत को इसाई कैसे बनाया जाए यहां से शुरू किया उसका पूरा भाषन मेरे पास 가지고 उसमें वो कहता है कि भारत को इसाई बनाना क्यों बनाना इसलिए बनाना है कि यह देश धन धानने से भरपूर है भारत और इसलिए बनाना है कि अंग्रेजों का देश बहुत गरीब है तो अंग्रेजों को गरीबी मिटा नहीं है तो भारत की अमीरी से मिट सकती भारत का पैसा लंदन आता रहे तो भारत तो जो हो सो हम अमीर हो जाए और वो यह बात अपने देश के पारे में कह रहा है क्योंकि आज से 200 साल पहले लोड़ अंग्रेज लोग भूप से मर गए तो अंग्रेजों की आज जनसंख्या साथ करूण है और आजी जनसंख्या मर गई थी गरीबी के कारण इतनी भूपमरी होती तो बिल्बरफोर्स कहरा हम बहुत गरीब है हमारे देश को गरीबी मिटानी है और भारत के पास इतन जब हमारा साशन भारत में चले और हमारा साशन भारत में हमेशा चलता रहे यह तब संभव हो जब भारत के लोग ईसाई हो जाए जो राजा का धर्म है वही प्रजा का हो जाए तो प्रजा और राजा में टक्कर नहीं होगी टक्राव नहीं होगा जैसे हम होंगे वैसी प् इसाई बनाने के लिए हमें भारत से पैसा लाना हजार साल तक लूपना तो इंग्लेंड का प्राइम मिनिस्टर उस समय था ग्लेडिस्टर वो पूछ रहा है विल्वर को बीच में रोपके कि तुमको कैसे मालुक भारत इतना पैसे वाला देश इतना सम्रुद्शाली इतना इतना तब वो कहता है कि हमारी जो इस्ट इंडिया कंपनी भारत में गई है उसके अधिकारियों कोमरें स्र nota किकुछ reports मेरे पास हैं जो आपको बताना चाहता हूँ तो ऐक सब्सक्राइब कर रहा है और कह रहा है कि भारत का सारी दुनिया मैं 33 प्रतिशव बारत का है दुनिया में अगर सौ अरब डॉलर का माल भिक रहा है तो 30 अरब डॉलर का माल भारत का भी तो दूसरे नंबर पर हाइस एक्सपोर्टिंग कंट्री वह चीन जिसका 27 प्रतिशत माल दुनिया में भारत और चीन दोनों को मिला दिया जाए तो आदे से जादा माल तो यह दो ही देशों का भिक रहा है पूरी तो वह कोट कर रहा है सर्वे की रिपोर्ट को अब यह जो 33 प्रतिशत एक्सपोर्ट हो रहा है तो फिर वह पूछ रहा है प्र मारी सबसे अच्छी आपको मालूम है यहां मलमल बनता था मलमल की थान होती थी बारे बिच लंबा मलमल का थान तहे करते हुए एक दियासलाई के डबगे में रख सकते थे इतनी बारी गुनाई होती तो वह बिल्वर्फोर्स कहारा हाइस्ट एक्सपोर्ट है करता है हाँ दुनिया जब कपड़ा पहना जानती नहीं थी तब भारतवासी मलमल बनाते थे इतनी बारी बनाई है और यह मशीन से नहीं बनता हाथ से बनता है तो ग्लेडिस्टन कहता है यह कांट बिली रिफों कहता है मुझे भरोसा नहीं होता तो बिल्वर्फोर्स कहता भरोसा तो मुझे भी नहीं होता लेकिन यह रिपोर्ट सामने रखी है इसका क्या करूं और यह भारतवासियों की बनाई हुई नहीं है हमारे अधिकारी जो भारत में गए हैं उनकी बनाई हुई रिफोर्ट है कपड़ा बित्ता था बहुत बड़े एक पैमाने पर यहां स हम सीमेंट बोलते हैं पहले जवाने में चूना हुआ करता था चूना बहुत बड़ा एक्सपोर्ट ऐसे 36 एक्सपोर्ट और वह बोलता है विल्वरफोर्स कि दुनिया के सारे देश भारत के लिए परेशान है कि उनको यह माल चाहिए और भारत की मोनोपोली है कोई उसका क क्योंकि बेस्ट क्वालिटी यह सामान बनता है अब ग्लेडिस्टन पूछ रहा है तो फिर भारत सोने की चड़िया कैसे हो गया तो वह बताता है कि यह जो भिक रहा है सारा माल इसके बदले में भारत को सोना मिलता है कि हम कपड़ा बेचते हैं और हमको सोना मिलता है हम लोहा बेचते हैं हमको सोना मिलता है हम इट बेचते हैं हमको सोना मिलता है क्यों क्योंकि उस जमानी में करिंसी नहीं थी सोना ही था, चांदी ही थी, हीरे जवारा थे और आप जानते हैं बार्टर सिस्टम था बार्टर सिस्टम में आप कुछ देंगे तब कोई दूसरा देगा तो हम कपड़ा देते थे तो वो सोना देते थे हम स्टील देते थे तो सोना देते थे और हमारा सबसे बड़ा व्यापारी साजीदार था अफरीका अफरीका में सबसे ज़्यादा सोना होता है आप जा तो अफरीका के व्यापारी हमसे ये खरीदते थे और बदले में हमको सोना मिलता और ये तीन हजार साल चना तीन हजार साल हमने सोना लाया कपड़ा बेच के हमने सोना लाया लोहा बेच के तो इतना सोना इकठा हो गया इस देश में कि सारी दुनिया ने भारत को सोने की चड़िया पहना शुआ और सोना इतना हो गया हमारे पास कि हमने गहने और जेवरात तो सोने के बनाए ही फिर जरूरत पढ़ने पर मंदिर भी सोने के बना डाने है। दुनिया में ये हजारों साल का एक ही देश है जहां सोने के मंदिर है। सोने की मस्जित नहीं है, सोने का गिरजाविर में है। यहां सोने के मंदिर है। प्रश्तर का सुन मंदिर मैंने अंग्रेजों के दस्ता बेच घूंड़ोंकर निकाले तो भारत देश में अंग्रेजों कि आने के पहले तक ग्यारे हजार से जादा स्वली के मंदिर एक-एक मंदिर के पास INS without looking that million didnald मंदिरों में सोना कहां से आया समाज की पास कहां से आया तो वियापार करके जाने लूटाने किसी पूर McKay li water mentality कभी लूटने नहीं गया भारत का कोई राजा कभी दूसरे देश पर हमला करने नहीं गया यहां बड़े-बड़े चक्रवरती संब्राट हुए जिनका सारी दुनिया संवान करती थी चंदवुप्त विक्रमादित्य को आप जानते हैं हर्शवर्धन को आप जानते हैं अशोग को आप जानते हैं सारी दुनिया इन ब्यापार में हम सब से ऊपर थे इतना सोनाक तो मोसट ना जमा हो गया था इस देश में इसलिए सारी दुनिया में सोने की जड़िया नाम से भारत क्रसित हो क्योंकि व्यापार बहुत उंचा था इस देश यह दस्तावेश पढ़ने के बार मुझे पहली बार पता चला कि भारत उद्योग प्रधान देश था सिर्फ क्रशी प्रधान नहीं था हमको यह बता गया ना भारत क्रशी प्रधान देश क्रशी क्रशी तो सेकेंडरी है उद्योग तो प्राइमरी थे और ये सब इतना सारा तीन हजार साल हम सोना कमाते रहे कमाते रहे फिर मंतिर बनाते रहे सोना दान करते रहे सोने का उपयोग इस देश का सबसे जादा है आज भी सबसे जादा है हम गरीबी में हैं फिर भी दुनिया का सबसे जादा सोना इसी देश में बले वो घरों में है यह अलग बात है लेकिन है अभी पीस देश में तो इसलिए यह देश पैसे वाला समुरुत शाली बना और यही कारण था जो अंग्रेज यहां आए फ्रांसी सी आए डच लोग आए पुर्त गाली लोग आए आप यहां सोचों अगर हम गर अगर हम गरीब होते भुकमरी के शिकार होते तो फ्रांसी सी क्यों आते वासको डिगामा क्यों आया अपनी पूरी फॉज लेकर सिकंदर क्यों आया यूनान से चलकर यहां कर यह सारे लोग आए क्योंकि हमारे पास कुछ था और वो दोई चीज़ें थी एक तो ग्यान और दूसरा पैसा समुरुट्य ग्यान भी बहुत था इस देश भारत तो नाम ही ज्यान है संस्कृत का शब्द हाव का मतलब है ज्यान और रत्माने लगा हुआ ज्यान में लगा हुआ देश है यह बहुत उच्छा कितने हजारों विद्यारती विदेशों से आकर यहां पढ़ है एसी हजारों में जिए भी घरव पूरी सूची है कितने विद्याले कहा कहां थे वह कि को ग्यान पैसे में बहुत सबाते कोई यहन लेने आता कोई पैसाल लेने हम कहीं नहीं गएं सुब यहां आए तो इसलिए भारत दुनिया में गुरू था क्योंकि ग्यान भी यहीं से मिलता था लोगों को और धन और संपत्ती भी यहीं से बेंगे फिर गड़बर क्या हुई गड़बर यह हुई कि जब बहुत ज़्यादा संपत्ती आ गई हमारे पास तो हमने संपत्ती की कदर करना बंद कर दे जरूरत से ज़्यादा कोई चीज हो जाएना तो कदर नहीं होती है कदर कैसे बंद होई हमने एक फिलोसफी बनाई इस देश में ब्रह्मुसत्यम जगत्मिध्या आरे समाजी कहेंगे यह पौरानिकों की बनाई हुई है सच में हम लोगों ने यही गड़बड कर दी इस देश में ब्रह्मुसत्यम जगत्मिध्या क्या उल्टी बात कर रहे हैं अगर जगत्मिध्या है तो सब मिध्या है फिर जगत्मिध्या नहीं होता ब्रह्मु भी सकते है जगत्मिध्या लेकिन कुछ हजार साल हमारा किसने घुमाया, बौध धरम के लोगों हमारा दिमाग घुमाया, आप जानते हैं बौध धरम इसी देश में आया, तो बौध धरम वालों ने ये फिलोसफी इतनी तेज फैलाई, ब्रह्म सक्त्यम जगत, विध्या, तो ये सोना है, चानी है, ये जगत है, ये विध्या है, ब जब विदेशी आये लूट मार करने के लिए, तो हमने का रहे, क्या है, माया है, लूट रहे हैं, लूट पे दो, तो जो विदेशी आया, वो लूट के ले गया, हम तालिया बजाते रहेvak. सोघनाध का मंदिर लूटने के लिए मह्मूत गजनभी आयا. सत्रे बार उसने मंदर लूटा और मंदर के पुजारी खामोश लूट को देखते रहे 200 पुजारी थे और 117 महमूद गजनवी के सैनिक थे 200 पुजारी थे 250 एक एक पुजारी एक एक लाठी लेकर अगर महमूद गजनवी की सेना पर बिल जाता पहले सार भी मर जा लगिन वो पुजारी बोलते रहे ब्रममासत्यंव-जगत-मिथ्या ब्रम्म-सत्यं-फ्यं-जगत-मिथ्या मंदर है जगत का हिस्ता है लुट रहा लुटने दो centra आजए हैं की संपति और साथ बॉलते ना माइा में ने नोगों को पुछा भी माया में हम न फसें यह तो ठीक है आप क्यों फसे हुए हो एक सादू बाबां है में नाम नहीं लेता रोजी भाषन देते माया में मत फसओ और कहतें मेरे को दे दो, तुम मत फसो, मुझे दे, मैं सभालूँगा तुमारी माया, तो जैसे आज कल के कुछ पाखंडी लोग है ना इस देश में जो आपको उल्लू बनाते रहते, ऐसे ही कुछ पाखंडी हजार साल पहले हो गए इस देश में, उन्होंने खूब उल्लू बनाया लोगों को, माया में नहीं फसो, तो जैसे आए, माया को लूटते रहे, और वो लूटते रहे, हम लुटते रहे, हम लुटते रहे, हम लुटते रहे, एक दिन सब खाली हो गया, महमूत गज्रमी ने लूटा, तेमूर लंग ने लूटा, नाधिर शाह ने लूटा, इमद शाह उपदाली ने लूटा, फिर उसके बाद भाबर आ गया, फिर उसके खांदानियों ने लूटा, फिर वो खांदान खतम हो गया, तो फिर उसके बाद पुर्तगाली आ गए, पूर्तगाली चले गए तो फ्रांसिसी आगें उन्होंने लूटा फ्रांसिसी गए तु फिर अंग्रेज आ गए और उन्होंने तो धाइसो साल खूब जम के लूटा उस लूट का परिणाम ये हुआ कि सोने की चड़िया नाम का भारत अम मिट्टी की चड़िया भी नहीं रह गया अब इस्तिती इस देश की ये है धाइसो साल पहले जो दुनिया का सबसे जादा पैसे वाला देश था अब दुनिया के सबसे गरीब देशों में हमारी गिन्ती होती है एक सो तेरे करोण की हमारी आबादी है जिसमें 84 करोण लोग इतने गरीब हैं जिनकी एक दिन की कमाई 20 रुपई से कम है ऐसा देश हो गया इस लूट ने हमको कहीं का नहीं छोड़ यह लूट कैसे हुई कई तरीकों से हुई ये लूग एक तो यह था कि विदेशी आते थे और जो धन संपत्ती हमारे मंदिरों में था उसको लेके जाते जा थे यह एक तरीका था दूसरा तरीका था ता कि ले पर आप सोचो दुनिया में ऐसा कोई समाज है जो अपनी जरूरत के बिना का सावन करीदे हैं हमने खरीदा आज भी खरीद रहे हमारी अकली खतम हो गई है कि यह हमें चहीए कि नहीं चाहिए उधारिण के लिए चाहे की हमें कभी भी जरूरत नहीं रही क्योंकि यह गरम देश है गरम देश में चाहे ना पी जाती है ना पिलाई जाती है और गरम देश में चाहे उत्पादन भी नहीं हो सकते है चाय उत्मादन होने के लिए ठंडा देश चाहिए यूरोप और अमेरिका में चाय हो सकती है भारत में तो वह चाय लेके आए हमारे देश को हम गरम देश वाले जो दूद पीते थे लस्टी पीते थे मठा पीते थे हर दिन दही होता था हर दिन मक्षन होता था दही और होने चाय पीना शुरू करते हैं अंग्रेज बहुत चाला थे उनको भारत वासियों की एक कमजोरी पता चल गए उनको यह पता चला कि भारत वासी मुफत में कुछ भी ले तो सबसे पहले चाय उन्होंने मुफत में पिलाई जगे जगे चाय के दुकाने खोली इस्ट पोड़ी तीटाbell शाता है एक साल में हिंदुस्तानी लोग सफ सतर करोड किलोग्राम चाया पी जाती है थ सब्राइब फोयदके सब्सक्रंदी के शाजब करते बीमारीां आती है क्योंकि शाय ैसी डिख है आप जानतें तेजाबे ज्यादा चाह पिएनगे। तेजाब depend on खर्च करते हैं हम साड़े छे लाग करोण को ऐसे मूर्खा नंध्य है इस देश के लोग जो अपने को बड़ा स्मार्ट समस्भत हैं ज्यादा इस मार्ट हो है जो उठते ही चाय पीते और ज्यादा इस्मार्ट वो हैं जिनको टेट्टी तब उतरती है जब चाहे पी लें कि सुपर इस्मार्ट है कि बैट्टी चाहिए उसके बिना तो टेट्टी भी नहीं उतरती तो यह महानुभाव लोग जो इस देश में अंग्रेजों के छोड़े हुए हैं मैं कहता हूं यह काले अंग् सकते हैं किसी के भी घर में चाहिए प्योंगे हां लेओ एक बार भी कोई नहीं कहता जी नहीं पिये हैं हां लेओ और वो पूछेगा इसलिए कि उसको भी पीनी है तो खुद पीएगा आपको पिला है तो 10,500 करोड की चाह अंग्रेजियों जोंके जमाने में बिक्ती नहीं ख्रीनिया अफीय है आयकर मालूमिए अग्रेज चीन से अफीय लेके आते से भारत में बेच थे अफिर मुनादबे लेकente drive कर दिया चाय फिर उन нрав शूब कर दिया पिर उनकी चीनी खाना शुरू कर दिया क्योंकि आप जानते हैं कि आप आनतें सबसे पहले इंग्रेंड मे भारत में नहीं मनी चीनी लेना शुरू कर दिया फिर मैदा लेना शुरू कर दिया हम तो आठा खाने वाले लोग थे हम geweकrias बिकने लगे इस देश में पाउर रोटी डबल रूटी बिस्किट ये सब उन्हों लाना शुरू कर दिया ये विखना चालू हो गया धीरे धीरे अंग्रेजों का इतना धंदा बढ़ा इस देश में कि सारा सोना हमारा जो हमने लाया था तीन अजार साल कमा के वो अंग्रेजों को दे दिया व्यापार के चप्रेख एक तो उन्होंने सीधे लूटा यहां से द उनकी सरकार बन गई तो टेक्स के मातियं से लूटा हूँ Case लगाई हुनों ने वारत वासी कोई भी सामान का उत्वादं करें तो साऑचा और फिर सामान को बेजें तो इंकम टेक्स लगा इडिया एंसे लगा दिया उन्हों रोड टैक्स लगा दिया तूल टैक्स लगा दिया तोटैक्स को माध्यम से पैसा लूट लिया फिर किसानों को लूटा लगान लगा के जमीर पर लगान लगा दिया लेंड ड्रेवन्यू और वो 50 % से लेके 90% तक था महांने जितना उतपादिन करएगा किसान उसका 50% अंग् रहकों से लूट लिया सब लूट लूट के ये धन इंग्लेंट जा गया जाना शुरू हुआ और तब हिंदुस्तानियों को थोड़े दिन के बाद चेतना आई कि हमारा कितना बड़ा लूट हो रही है ये चितना आई तो एक व्यक्ति थे जिनका नाम दा दादा भही नेरो जी उन्होंने किताब लिखे सबसे पहली किताब इस देश में उनकी आई कि अंग्रेजों ने कितना लूटा फ्रांसी सियों ने कितना लूटा डच लोगों ने कितना लूटा फिर उसके बाद लाइन लगी बहुत सारे अर्टशास्त्रियों ने लिखता आज सेकड़ों किताबे इस देश में हैं जो आप पढ़ें तो आपको खून के आंसू आएंगे कितना लूटा ये देश और एक-दो साल नहीं एक-दो साल नहीं हजार साल महमूद गजनभी से लेकर इसके लिया को उस लूट में सारा धन चला गया हम गरीब हो गए भगवान ने हमें गरीब नहीं बनाया अगर ये देश को भगवान ने गरीब बनाया होता तो सोचो ये देश कैसा होता हम गेहूं का एक बीज खेत में डालते हैं फिर उसमें से पौधा बनता है और उस पौधे में कम से कम 60-70 गेमों के दाने आते हैं यह देश गरीब कैसे बताओं एक बीज डाला तो 70 बीज पैदा हो गए माने 70 गुना ज्यादा उत्पादन भगवान ने तो ऐसी विश्टा बनाई है इस देश उत्पादन तो इतना तो भगवान ने गरीब नहीं बनाया इस देश को तो लुटेरों ने गरीब बनाया और हमने लुटेरों को बुलाया आप जानते हैं सारे विदेशी लुटेरों को हमारे ही लोग लेके आए मुहम्मद बिन कासिम, महमूद गजनवी, तैमूर लंग, नादिर शाह, एमद शावदाली, ये सब भारत के ही गद्दारों द्वारा बुलाए गए थे कभी गुजरात में तो कभी कही तो कभी कही और इस्ट इंडिया कंपुनी से दोस्ती भी एक भारत के ऐसे ही गद्दार में कराई थी, जिसका नाम था मीर जाफर, तो अपने ही देशवासियों की गद्दारी से हम लुटे, विदेशियों ने हमको लूटा, और आपस में हम इतने लड़ते और जगडते रहे कि विदेश भी आ गई, भुकमरी आ गई, बेरोजगारी आ गई, फिर जब अंग्रेज गए इस देश को छोड़कर, तो सब क्रांतिकारियों का एकी सपना था, कि अंग्रेज चले गए, अब भारत की लूट बंद हो जाए, अंग्रेज चले गए, अब भारत फिर से सोने की चुड़ि जितने क्रांतिकारियों के नाव आप जानते हैं, सब का एकी सपना था, अंग्रेज जाएंगे, तो देश फिर से खुशहाल होगा, सुख और समृत्वी वाला होगा, लेकिन अंग्रेज चले गए, अब साठ साल हो गए, अब साठ साल के बाद देश में देखो, ना कहीं ख खुशाली और समृत्वी अगर है, तो भारत के 10-20-50 लोगों के घरों में, धीरुभाई अम्वानी, नुसली वाडिया, जमशेट जी टाटा या नुस और 75 घराने हैं, इनके घरों में तो समृत्वी दिखती है, और इनके साथ, इनके कुछ सहयोगी, एजेंट वगेरा है जो कुल आवादी का एक प्रतिशत से जादा ने, बाकी तो गरीमी का पूरा महासागर इस देश हो, हमारी सरकार के आंकड़े हैं, 84 करोड भारतवासियों के पास एक दिन की आवंदनी 20 रुपई से कम, 84 करों, तो अंग्रेज गए 60 साल हो गया, अब देश क्यों नहीं आये थे देश को लूटने के लिए, ये हराम गोर काले अंग्रेज तो अपने देश में से पैदा हो गए देश को लूटने के लिए, जिनको आज आप नेता कहते हैं ना, वो किसी भी पार्टी के हो, मैं इनको काला अंग्रेज करते हैं, ये भी लूटने में ऐसे ही लगे ह हुए हैं इस देश को जैसे मेहमूद गजनवी और मुहमब बिन कासिम लगेगी मेरे पास भारत के 419 नेताओं के सारे रिकॉर्ड जो मने एक दिन स्वामी जी को दिखाए और उसी दब में स्वामी जी कहते हैं स्विस्वेंग का पैसा वापस लग यह 419 नेता हैं जिनके ना इतना भी पैसा नहीं था उनकी जेव में कि चाय का प्याला खरीद के खुद पी सकते हैं चाय भी पीनी होती थी तो दूसरी की जेव से पैसा निकाल के पीते थे और आज इन 419 नेताओं में एक-एक के पास 20,000 करोड रुपए के संपत्र कुछ के पास तो 50,000 करोड तक की स नेता तो ऐसे थे जे वो खुद यहां दिल्ली में सिनेमा की टिकट ब्लैक करते तो यहीं दिल्ली के लिए और रहडी पे बैठके टिंडा तो रही लॉकी और टमांडर बेचते यहीं दिल्ली की सब्कों और आज एक-एक के पास 10,000 करोड पंद्रें 15,000 करोड बीस पिस प नेताओं का एक दिन पूरा हिसाब निकाला था मैंने इन्होंने भारत में जो पैसा लूटा ब्रश्टाचार करके बोटाला करके आप जानते हैं ब्रश्टाचार और गोटाला इस देश में हर दिन होता कोई दिन नहीं जाता जिस दिन ना हो इन नेताओं ने 45,000,000 करोड रुप्या लूट कर विदेशी बैंकों में जमा कर रखना अंगरेज आये लूट कर ले गए हमें समझ में आता है कि वह वीदेशी थे लुटे रहे थे हमारे ही अपने देश के नेता देश को लूटने में लग गए और इन्होंने अंग्रेजों से कम नहीं लूटा इस दे फिर कुर्सी पर पैसा बनाओ यहीं विसा लिक्नता अगया हो जितना और दूज़ा ना पर नीचे गर के लूपा उसकी कोई इन्होंने नहीं बनाई तो साठ साल इस देश को इन्हों नोट लिया और इन्हों ने लूटाही NI दूसरों से भी लुट वाया जो थुद तो लूटा दूसरों से भी लुट। एक एक नेता इस देश में जब प्राइम मिनिस्टर या चीफ मिनिस्टर हो जाता है तो विदेशी कंपनियों को बुला बुला के लाता है भई मेरे राज्य में आओ विदेशी कंपनियों वालो और लूटो मेरे राज्यों आपको मालूम है इस देश में पिछले 15 साल से एक नीती चल रही है उस नीती का नाम तो रखा है उदारी करण लिब्रलाइजेशन लेकिन वास्तम में है भारत की लूट इन नेताओं ने जब जब इनको मौकाविला प्राइम मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर फाइनेंस मिनिस्टर होने का इन्होंने हजारों के देशी कंपोनियों को लाइसेंस दे दिया था ना इस देश में वह जहांगीर में दिया था जहांगीर उस समय भारत का प्रदान मंत्री था जब इस इंडिया कम्पोनिया तो जहांगीर ने लाइसेंस दिया आपार करने का आगविए यह ज़ुक्ति देरा है साहभे चार हजार कंपनियों को इन्होंने बुला लिया किसी का नामें प्रेप्सिकोला कोई कोई है कोई है कोई लूटने में अब लग गई है इस तेश यह कैसे लूट रही है नेताओं ने इनको लाइसेंस दे दिये यह कंपनियां अपना कुछ सामान बनाती है वह सामान घर घर में आ रहा है हम सब उसे खरीद रहे हम क्यों खरीद रहे हमें मालूम ही नहीं कौन सा सामान भारत का है कौन सा विदेशी क्योंकि हमें कोई पढ़ाता नहीं कोई बताता भी नहीं स्कूल कॉलेज है तो हम अंजाने मे कई बार ऐसा सामन खरीदते हैं जो बाहर की कंपणियों का विदेशी और उसका सारा पैसा देश के बाहर जाता है जैसे एक पैफसी कोला का बोतल आप खरीद लो तो इस देश का सात रुपए बाहर चला जाएगा दस रुपए में बोतल आती है, तीन रुपए यहां रहेगा, साथ रुपए विदेश चलाएगा, एक आप कॉलिगेट पामोलिफ का पेस्ट खरीद लो, 27 रुपए का, उसमें से 5 रुपए भारत रहेगा, 22 रुपए विदेश चलाएगा, अगर आपने बाटा का जूता खर पांच लाग की, तो 3 रुपए भारत से बाहर चला जाएगा, और 15 रुपए खरीद ली तो कम से कम आठ से 10 रुपए वाहर चलाएगा, आपने विदेशी कंपनी का रेफरिजरेटर खरीट लिया, 15,000 का, तो कम से कम उसमें से 9,000 रुपए विदेश चला जाएगा, आपने विदेशी कंपनी का टी भी खरीट लिया, मानलो 10,000 का, तो कम से कम उसमें से 6,000 रुपए विदेश चला जाएगा, तो एक बिन मैंने ये सब हिसाब निकाला, 45,000 कंपनीों का, हर साल इस देश में जो सामन बिक रहा है, उस से 2,00,000 करोड रुपए विदेश में जा रहा है हर साल, 2,00,000 करोड, एक साल, दो साल में 4,00,000 करोड, तीन साल में 6,00,000 करोड, चार साल में 8,00,000 करोड और ये सिलसला पिछले 60 साल से चलना, आजा दी मिली उसके बाद से बिदेशी कंपनियां फिर आ देश में इस देशन, जिन कंपनियों के खिलाफ हमने संघर्श किया और लाकूं करांधिकार्यों ने बलि दान दिया था कणियों को हमारे देता उने फिर बुला लिए तो और हमारे यह मैं ऐसा बन गया है कि जो नेता जितनी विदेशी कमपणियों को बुलाएं, वो उतना ही अच्छा. माने जो जितनी जदा मीर जाफरी करे वो उतना ही अच्छा. जो जितनी जदा गंदारी करे वो उतना ही अच्छा. ये इस देश का असूल बन लिए. अब समस्या क्या है? कि लाखों करोडों अंग्रेज लूट ले गए उसके पहले फ्रांसीसी ले गए डच लोग ले गए उसके पहले मुसलमान लूट के ले गए अब जो थोड़ा बहुत बचा और साथ साल में हम कमा रहें वो अब ये नए नए विदेशी आकर लूट के ले जाए और क्या-क्या सामन बेच कर लूट ले जा रहें मुझे तो हसी आती है अमेरिका की कंपनी यहां आलू का चिप्स बेच कर हजारों करोडों लूट है एक आलू के चिप्स का पैकेट आता है उसका नाम है रफल्स और एक होस्टेस पैकेट एक खरीदो 15 रुपए का है और आलू का चिप्स सब्सक्राइब रुपए छी फिक रहा है जिस देश में किसान का आलू 10 रुपए किलो नहीं बेचता ऊस देश में आलू का चिप्स wszyscy ब्सक्राइब ठूके मर रहा है आलू पदा करके सडक पर्भा क्योंकि आऌग आदू को भाव नहीं मैं किसान का बेठा हूं मेरे घर में खेती होती है अमारे आदू की फद्धित है तो खोद खोद करा अदू केच से सडक पर ठीक देते हैं क्योंकि ट्रैक्टर ट्रॉली में भरके मंडी लेके जाएं तो डीजल का खर्चा नहीं निकलता इतना सस्ता अलुपर की और वही आलू विदेशी कंपनियां लेती हैं और हजार रुपए किलो में चिप्स बनाके बेचते हैं मुनाफे का अगर आप हिसाब निकालेंगे प्रॉफिट पर्सेंटेज तो हजारों प्रतिशत मुनाफ़ा है आलू के चिप्स के धंदे सोने चान्दी की बात नहीं कर रहा है कि ऐसे लुप राइदेश पड़े लोगों के बच्चे लगातार वही आलू का चिप्स खा रहे हैं जो बजार में मिलता अम्मा भी बना सकती है उनकी लेकिन अम्मा का बनाया हुआ बच्छा नहीं लगता क्योंकि अम्मा भी अच्छी नहीं लगते अब विदेशी चिप् कंपनी टंवाटर्की चत्नी बेचते है कि मैगी यह किसान का तमाटर मिइंदल बिधंग देड़र को मैगी बिकती है थोगе किणी से जबंती है थोड्य किलोगे इसन देशड़े मैं में कंपनी है वो चबोड़े बेचती है के ट्परी COP दूद से बनती है चौकलेट, दूद आता है 20 रुपई किलो, कैटबरीज विक रही है 15,000 रुपई किलो, एक विदेशी कंपनी है वो टूथ पेस्ट बेचती है, कॉलगेट, 27 रुपई का सौगराम, माने 270 रुपई किलो, गाय के गी से महंगा, गाय का गी 200 रुपई किलो, क पढ़े लिखे, लोग गाय का गी तो रोटी पे लगाके खाते हैं, सस्ता है, और कॉलगेट मुह में रगड़ के वाश्वेशिन में थूपते हैं, क्योंकि महंगा है, मेहगी चीज थूपक रहे, सस्ती चीज खा रहे और कहते हम तो बहुत स्मार्ट हैं, तो मैं कहता विनम्रता पूर्वक ये कहता हूं कि ज्यादा पढ़े लिखने लोग ज्यादा मूर्ख मैं उनको कहता हूं एजुकेटिड इडियाट्स और जो बिना पढ़ा लिखा बहुत होश है मैंने बिना पढ़े लिखे गाओं के किसान को आलू का चिप्स खरीद कर खाते नहीं देखा मैंने बिना पढ़े लिखे किसान को पेपसी पीते नहीं देखा मैंने बिना पढ़े लिखे किसान के बच्चों को चौकलेट खाते नहीं देखा वो खाएंगे तो गोड़ खाएंगे चौकलेट नहीं खाएंगे वो खाएंगे तो आलू खाएंगे चिप्स नहीं खाएंगे वो खाएंगे तो गाय का घी खाएंगे लेकिन ये पेस्ट रगड़ के नाली में नहीं थूके इसका मतलब बिना पढ़े लिखे लोग होशयार ह हैं अकलमंद हैं देश्वप्त हैं क्योंकि वह पढ़ने नहीं गए और जो पढ़ गए मेरी तरह से वह सब के सब हरामी हो गए यां मैं खुद को भी तो दूसरी की बाद में इसलिए मुझे अभी गानी लगता है कि कोई शी शेकli में ज्विनारीहिव और अब और देश्ममरी में रखनीकर्र और देश को में पढ़ाती है ethokal old Rag presentation मीद्यी ने से वाफादारी दो और सरकार केती है सब होसाह सबको पढ़ाओ मैंने सबको घद्दार बनो मैंने भारत सरकार के इक सेक्ठर्ट्री को पूछा यह सरम सिक्षा अभ्यान किसके लिए कि तो उसने का कि ये हर अदमी को ये बताने के लिए एɪह ब्रॉप्ल विव बॉइद सी 00 किक जाएंगे तो फिर टीवी पे पढ़ेंगे C for Coke, P for Pepsi, L for Life Boy, L for Lux ये पढ़ना सीख लेंगे तो खरी देंगे खरी देंगे तो कंजूमर बनेंगे तो हर आदमी वो विदेशी माल का उपभोगता बनाना है सिक्षित नहीं बनाना सिक्षा तो कुछ और होती है वो नहीं देनी साक्षर्ता देनी साक्षर्ता और सिक्षा में जमीन आस्मान का अंतर होता है ये खेल चल रहा हुआ कैसु कैसे लूटते हैं आपको और एक उदारण नमक बनता है 15 पैसे किलो में आपको बेचते हैं साथ लूपई किलो में आपको मालू हूं 15 पैसे किलो की चीज आप साथ रूपई किवहाँ है है अब 15 पैसे किलो की चीज साथ रूपई में खाए हिसाब डूड़ो पंद्रपैसे किलो की चीज साथ रुपए में खाएं इतनी रूट है पर हमारी हिम्मत ही नहीं है सरकार से पूछने की कि पंद्रपैसे किलो का नमक इतना मेंगा क्यों मिलने चाहिए तो आपको उल्लू बनाएंगे वो कहेंगे इसमें आयोडीन मिलाया हुआ है आयोडीन को एक इसी महगी चीज है क्या बहुत ही सस्ती है फोकट की है भगवान की दी हुई बहुत आयोडीन समुत्र के पानी में है जो बिना पैसे काता है तो भी इतना मेंगा क्यों यह मेंगा इसलिए है कि नमक के खेल में विदेशी कंपणियों को लाइसेंस दिये सरकार ने जो न और यह नमक हमको पता नहीं क्या बनाएगा हमें नहीं मालोग सब आयोडीन युक्त नमक खाके कल नपुनसक हो जाएं तो कुछ पता है क्योंकि दुनिया में आपको गंबीर बात किरा हूं 56 दुनिया के देशों ने आयोडीन युक्त नमक 40 साल पहले बें कर दिया आपके बिक्ता नहीं अमेरिका में नहीं जर्वनी में नहीं नार्वे में नहीं उन देशों में आयोडीन यूप नमक नहीं बेचा जा रहा और जबर्जस्ती सबको खिलाया जाए एक बार डेन्मार्क की एक वैब साइट मुझे मिली वहां की सरकार की मैंने को इक सवाल डाला उनको को पूछा कि आपके देश में आयोदीन यूफ नमक बिगता उनका नहीं बिगता क्यों उनने का 1956 में हमने बेहन कर दिया क्यों तो नहीं का हमने शुरू में आयोदीन यूफ नमक खिलाया अब वो यहां पर चालो करते हैं आप सब खा रहे हैं पता नहीं बविश्य में क्या होते हैं लुट भी रहे हैं अपने शरीर की भी बरबादित ऐसे लूटा जाता है आपको और एक उधारन देता हूं आपको बीच बीच में कभी पता चलता होगा एक अभ्यान चला इस आए जी तो आपको बीमारी नहीं आएगी कौन सी बीमारी नहीं आएगी है भी टाइटेस सब्सक्राइब हूं यह यह तो मैं तो दस साल से खोज रहा हूं आको मिले तो मुझे बताइए है फिक्स का एक पेशेंट मुझे दिज आप दस साथ से मैं खूज रहा हूँ सब पेशेंट है हेपिटाइटिस A के और हेपिटाइटिस A का वैक्सीन कोई नहीं लगा रहा है सब B का लगा रहा है पेशेंट कोई है नहीं जबरजस्ती जबरजस्ती और सरकार लगवा रही है क्यों क्योंकि विदेशी कंपणी का वैक्सी और अब यहां ने ऐसा चला कि बैंक वालों को ठोक दिया जबर जस्ती बीमा वालों को ठुकवा दिया सब को भी का वेक्सिन फिर मैंने केस लगाया सरकार के खिलाव केस लगाया तो मैं जीता सरकार हारी तब से यह वैक्सिनेशन बंदुआ नहीं तो पता है नहीं दस साल चलता बीस साल चलता पता ही नहीं है और एक वैक्सिनेशन चल रहा पोलियो वैक्सिन बच्चों को एक डोस दो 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 तीन दो दस दो पंदर दो बीस दो पचीस दो बंदी नहीं हो रही है और कहरें देते ही रहेंगे देते ही रहेंगे बच्चीस डोस्त दे दी क्या होगा इस बच्चे का भविश्य में कोई गारंटी है क्या मैं हुम्योपेटी चिकित्सा करता हूं मेरे पास 166 बच्चों के केस हैं जिनको पॉलियो वैक्सीन देने के बाद पॉलियो हुआ है बच्चीं लच्ची ot ШरूरूरGu viewing वायरस जिन।ा है लिविन वायरस करने वायरस है वो आप के बच्चों को पिलाए और क्या उसके पीछे सिद्धान्त है कि लिविंग वाइरस शरीर में डालेगे तो इसकी एंटिवाडी डवलप हो जाएंगी तो शरीर लड़ेगा अगर नहीं होई तो कोई बच्चे में हो गई ठीक है जिसमें नहीं हो पाई उसको तो पॉली ओ हो गई कोई नहीं रोक से अब वैक्सीन विक रही है थन्दा चल रहा और बच्चे पॉली ओ के शिकार हो नहीं है ऐसी लूट मची है इस देश में चारों तरफ और कोई सरकार आये A पार्टी की हो, B की हो, C की हो, D की हो उनका एक ही उद्देश है वो भी लूट में हिस्तेदारी करें जैसे पुरा निय सरकार कर वेगी एक 100 रुपय का लूट है तो दूसरा 90 रुपय का लूट है एक नागनाथ दूसरा सांपनाथ आपके सामने दो ही चोईस है नागनाथ को वोट देलो या सांपनाथ को देलो पैसेंगे दोनों क्योंकि व्यवस्था वैसी बनी हुई है इस देश तो ये गंभीर समस्या पैदा हो गई मुझे तो कई बार एक मुहावरा कहने का दिल करता है कि पहले से कोड था इस देश को खाज और हो गई है कोड तो था कि हजार साल से लुट कर हम गरीब हो गई अब ये खाज हो गई कि साठ साल में ऐसे हरामी नेता पैदा हो गई जो देश की परवा नहीं करते सिवाए कूर्सी के उनका कोई लक्ष नहीं है पिछले पाच्छे दिन से देख लो गिली वे क्या चलता है सब हमाम में नंगे हैं आपके सामने सब की धोती खुली होई कल तक जो एक दूसरे को गालियां देते थे आज हाथ में हाथ डालके बैठे हैं देख लो आप और कल तक जो एक दूसरे को सीधे मूँ देख नहीं सकते थे उनकी दोस्तियां हो रही है तो ऐसे बेइमान और हरमी नेताओं के हाथ में आपका देश जो अंग्रेजों से भी जादा खतरनाथ है अंग्रेजों को तो कई बार ऐसा समझ में भी आता होगा कि आज नहीं तो कद हम भारत शूड़ी देंगे तो छोड़ने के लिए तैयारी नहीं है ये जो फिरां लुटेंगा बेटे का बेटा लूटेंगा फिर उसका पैटा लुटेंगा सबने अपने अपने बेटे बहूं को तैयार कर दिया देश लूटने के कोई भी नेता रिटायर होके जाएगा तो अपने बेटे या बेटी को फिक्स करेगा इस देश और कोई उस दिन विपक्ष नहीं होता सब सकता पक्ष नहीं होता तो ऐसी स्थती देश में आई तो मुझे बहुत दिल में आग लगी हुई और ऐसी स्वामी जी को लगी हुई हमारी उनकी दोस्ती इसी कारण से हुई और मिला था एक आश्रम है हरिद्वार में आरे बानप्रस्थाश्यव जो आलापुर एक जगह है हरिद्वार में वहां व्याक्ष्यान देने गया था स्वामी जी उसकी अध्यक्षटा करने आये ते उसकारिक्रम सब्धेयं तो उन्होंने जब यह सब सुना तो नहींने का या तुम तो ऐसे ही आद्मी हो जैसा मैं तो मैंने का हां हो सकता है तब वो मुझे अपने आश्रम ले गए कंकल रात पर हम बाते करते रहें धाई बज़े तक स्योगिए उसके वाद अगले दिन रुखा और उन् अपनी बड़ी अपनी सेना और एक दिन ये फौज खड़ी हो जाए तो ये सारे हरामी नेताओं को एक दिन हम पानी के जहाज पे बरके हिंद महासागर में देजाए और इस देश में नए नेता खड़े करें बस जल्दी आने वाला आप बस पूरी कर दो अपनी आर्मी 15 लाग की है 15 लाग जिस दिन योग सिक्षक हो जाएंगे उस दिन ये हो जाए तो मैं तो और एक दूसरे अभियान पर लग गया मैंने का स्वामी जी आप कोशिश करो मैं देश पर में ऐसे लोगों को इकठा करता हूं जो पहले से ऐसा सोचते हैं करना चाहते ह हैं लेकिन अकठे नहीं आते हैं कि अपने भारत में दुष्थ ज़्यादा नहीं अध्याख्रे हैं कि विखरें कि तो जो सज्जन शक्ती विखरी होती है यह जोग सिक्षकों की फौस्ekंबम खड़ी हो जाए तो आज नहीं तो कल द्वा तो भोलना है ऐसे ही जैसे यही राणा प्रताप ने अकुबर की सेड़ा पें गया जैसे वगत सीघ, उधम सीघ जैसे करांतिकारियों ने ऐसे यह हरामी, काले अंग्रेजों पें नोअ चाहिए और यह दिली कुर्चेत्र बनेगा और आपकी बड़ी भूमपा होती हूं संद्रा और जब यह दिल्ली कुर्षेत्र बनेगा तब आपको तैकरना पड़ेगा तो आप राम के साथ विजिए स्वामीजी के सेना में आजाएगो। अभ्सक्ति है do R Já सुमी रामदेव की सेना माने राम की से और स्षेकर की से अत Okay बेल आ तो से में नम्हेद विप्र जाना है क्योंकि दिल्ली टिर्फेकर हैं। और राम की सेना में आना तो भी दरुवा ज सुना आधकी आगीा। अब आपके लिए तैया कि यहां आखा है। क्योंकि मैं आँखों यह कहने आया कि कंस कितना भी वाला हो ताकतत्वर होना रवर कितना भी पैसे वाला हो ताकतवर हो कितना भी ज्ञानी और नाश तो नहीं हो cuma रावर्ण को मारने के लिए राम का उतार हुआ हर वार कन्स को मारने के लिए तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आज के इन हरामी रावणों को मारने का उतार भी हुआ है अब आप उनकी सेना में आके सेनिक बन जाओ, मैं बन गया, आप भी बन जाओ, हम सब मिलकर इन रावणों की फौज को, इन कंसों की फौज को बिटाएंगे इस देश से, और इस देश में एक ऐसी व्यवस्था लाएंगे, जो धिर से इस देश को सोने की चुडिया बनाएं, और आप बुलेंगे वो व्यवस्था कैसी होगी, दो-तीन मिनट में खतम करता है, कैसी होगी व्यवस्था, हमारे देश में भगवान शरी राम आदर्श, राम जी कहानी आप सबने पढ़े, राम जी की कहानी में भी पढ़िया, आपने भी पढ़िया, लेकिन मेरा राम हिंप पूरी जो कठा है ना सब स्बस्ते हैं व major in Sorry एक ही का इस इसका नाम नाम हैं जाक अबने पर तो अर्समें भरत और राम का संबाद लेके आये हैं इसे नविए तेसी सुर्गवासी हो गई आपके वियोग में हैं आप च Nag趣 और नहीं चलते तो खड़ाओं तो राम जी का भरत से जब मिलन हुआ है तो राम जी ने भरत को सवाल पूछे चौंसर्ट सवाल पूछे उन्हों ने ये सवालों का जवाब भारत को फिर से सोनी की चड़िया बनाने का रास्ता है पूछे हैं कि राज्ट को पहला सवाल पूछा है तुन धरत के प्रजा का हाल तो प्रजा का हाल नंतों सुन लो लो बताना पहले प्रजा का two प्रजा प्रजा सुखीair लेकिन आपके नहीं रहने से तुखी है। तो राम कूच रहे हैं, धन्धान ऐaré कितना है? कोई भूखा तो नहीं है, कोई प्यासा तो नहीं है, कोई गरीब तो नहीं है, बेकार तो नहीं है, तो भरत सब का उत्तर दे रहे हैं। तब राम राज्य कैसा रहा, वो यह हैं? कोई भूखा नहीं, कोई प्यासा नहीं. गो स्वामी तुलसिदास ने बड़े सुंदर शब्दों में लिखा देहिक देविक भौतिक तापा राम राज्य में कदहुना व्याता मानि देहिक देविक और भौतिक कोई दुख राम राज्य में किसी को हुआ नहीं इसा राम राभा यह हांना कोई भूखाग नकोई प्यासाग नकोई भीमार नकोई लाचाग सवामी जी कहते हैं भूट से कोई आम तो तो पूखता है कोई मुझे पूछता संभिधान क्या है तो मैं कहता हूं मेरा कोई संविधान नहीं है अयोध्या कांड का संविधान है वैसी नीतिया इस देश में बगाने राम जी पूछ रहे हैं कि भरत अपने राज्य में कोई गदार तो नहीं कोई देश द्रोही तो नहीं कोई देश विरोधी तो नहीं तो भरत कहते हैं कि इराम कह रहे हैं जो अहिंसावादी है वो कह रहे हैं एक भी गद्दार सिर उठाए उसके पहले कुछल देना एक भी देश अद्रोही को पता चले तो उसको ऐसी कड़ी सजा देना कि दूसरे की रूख आप जाए दंड कठोर होना चाहिए किस के साथ देश अद्रोहियों के साथ देश विरोधियों के साथ गद्दारों के साथ ऐसा राजी हमें लाना ऐसी दंड नीदी लाना राम जी पूछ रहे हैं भरत मैं जब से आया इसकूलों का क्या हाल है गुरु कुल कैसे चल रहे हैं सिख्षक समय पर आते हैं विद्यार् तो ऐसे 64 सवाल पूछे हैं राम जी ने भरत को वो सारे के सारे 64 सवाल राम राज्य का आधार है उनी 64 सवालों को आज हिंदुस्तान में हम हल कर ले तो फिर से राम राज जाएगा गरीबी भुपमरी बेकारी मिटानी तो हमारी योजना मेरी योजना मनें आप समझ लो स्वामी जी की योजना कि हिंदुस्तान के ये जो हरामी नेताओं ने 60 साल में पैसा जमा करके विदेशी बैंकों में रखा जो 25 लाग परोड है इसको बापस आप बोलेंगे ये आएगा हाँ आएगा कैसे आएगा ये ऐसे आएगा कि हमारी सं इसके लिए या तो कानून बनाना पड़ेगा या सुप्रीब कोर्ट में इसके लिए मुकत्मा लड़ना पड़े हम सुप्रीब कोर्ट में जाने की तैयारी पहले करते हैं सुप्रीब कोर्ट में मुकत्मा करेंगे हम शायद अगले साल 2009 में नहीं तो 10 में तो करने हैं इस म वारे में हमरे पास जो जानकारियां वह हम कोर्ट के सामने रखेंगे और को कहेंगे कि इन सब नेताओं को नोटिस देकर पूछ एक इनके पास पैसा यह देश का पैसा है पोर्ट इनसे ले या तो सुप्रीम कोड करें नहीं तो संसत में हमारी तैयारी है कि ऐसे 350 सांसुनों क बर्मा हुआ वह देश का दहन है राश्ट का धन नैशनल प्रॉपर्टि जब कानूर बने तो हम देखें कौन विरोद कर रहा है जो विरृद करें पक्का है उसी का पैसा सुइस बैक में और जो विरोद करें उसका मूह काला करके गधें पर बिठाके सरकस लिकाले पूरी तो अगर यह कानून पास होता है कानून बनता है साथ गिन की अंदर स्विस बैंकों का पैसा आ जाएगा यह मेरी गारेंटी है क्योंकि सुट्जरलेंड की बैंकों के साथ इस विशह पर पारे साल से में बात करना है वो सब तयार वो कहते हैं कि आप अपना ब्लैक्पनी यहां से ले लो हम तयार जर्मनी की बैंकों ने अभी सरकार को एक चिट्थी बेजी थोड़े दिन पाई वो टाइम्स ऑफ इंडिया में लीक हो गई और छपी जर्मन की बैंकों में जितनी नेता हो का पैसा उन्होंने का विदेशी कंपनिया लूट रही है इस देश को इन सब को बाहर बगाया और इसको बगाने की ताकत आपने आप उनका माल खरीदना बंद कर दो विदेशी माल मत खरीदो सब का माल बिखना बंद हो जाएगा वह पैसा बच जाएगा दो लाख करोड हर साल बचेगा आप सू करना है आप बोलेंगे यह हो सकता है बिल्कुल हो सकता है यह एक डॉलर 40 रुपया हुआ कैसे यह 1947 15 अगस्त को एक रुपया एक डॉलर ही था हमने तो साथ साल में जो कर्ज ले लिया अमेरिका और यूरोप से उसके चक्कर में रुपया कम हुआ डॉलर मर गया है तो हमारी कि योजना है कि कर्ज वापस कर दो कर्ज वापस करने के लिए धन कहां से आएगा स्विस बैंक का पैसा जो हम राश्टी संपत्ती बनाएंगे 45 लाग करोड़ है उसमें से 18 लाग करोड़ का कर्ज देंगे कर्ज देते ही रुपया और डॉलर बराबर आ जाएगा रुपया आज आप वी यॉर्क जाएंगे और वापस आएंगे तो टिकेट साड़े साथ सो रुपय का ही आएगा अगर आपका बेटा या बेटी इंजिनिरिंग में आप पढ़ाएंगे दस से बारे हजार की पढ़ाई में वह पांच साल में आयाइटी से बीटेक करके निकल आए दॉक्टर बनाएंगे तो बीस पच्छी सदार का खर्चा माने आपकी जिन्दगी का हर खर्चा 40 गुना कम हो जाएगा सीधी सी बार पेट्रोल अभी 52 रुपय लीटर है फिर हो जाएगा लगबग सवा रुपय लीटर है डीजल अभी 36 रुपय लीटर है डीजल हो है लगब 25 से 30 रुपय घर महंगाई का 1860 कुना कम हो जाएगा जब महंगाई 40 कुनी कम होगी तो आमंदनी अपनी और रुपया और डॉलर जिस दिन बराबर हुआ उस दिन तो दुनिया में हमको कोई रोप नहीं पाएगा हम सबसे आगे होंगे आप जानते हैं क्योंकि एक छेत्र ऐसा है हमारा जिसमें कोई मुकाबला नहीं कर सकता हमसे खेती का छेत्र खेती में हम गाए के गोबर और मूत्र से जो पैदा करेंगे न धान में दुनिया में कोई नहीं कर सकता क्योंकि किसी के पास गाए नहीं है जो हमारे पास है देशी गाए हमारे पास है, सब के पास जर्सी और होलिस्ट्रियन है, हमारे पास देशी गाए, देशी गाए के गोबर और मूत्र से ही धानने पैदा हो सकता है, जर्सी से नहीं होता, क्योंकि उसके न गोबर में दम है, न मूत्र में दम है, और दूद तो बिल्कुल बेका है तो खेती में हम गोबर और गोमूत्र का चलंग करेंगे, करोडों किसान गोबर और मूत्र इस्तेमाल करेंगे, तो गाये ज़्यादा पालनी पड़ेगी, तो गाये की संख्या बढ़ेगी, तो बैल की संख्या बढ़ेगी, तो बैल ज़्यादा होने से ट्रेक्टर नहीं चाह ये तो डीजल का लाफों करोडरों का खरचा बचेगा वो किसानों का पैसा बचैगा और गोबर गोमुतr से जो अनब पैदा होगा ऊसको हम खाएंगे तो हम स्वयस्त हो जाएंगे क्योंकि यूरिया-डी-बी का जहल नहीं खाना पड़ेगा यूरिया डियबी का जहर कम हुआ गोबर गोमूत्र का अमुरुद खाने को मिला तो भीमारिया ऐसे ही खतम हो जाएगा तो साड़े छे लाक करोड का जो भीमारियों का खर्चा है वो कम हो जाएगा तो देश सब तरफ से अमीर हो जाएगा कि ऐसी मैंने पचास योजनाएं वनाई है आपको चार पाच बताएं कभी मौका मिलत और भी बता इस्वामी जी यह उन्होंने जब समझ लिया तबी उन्होंने का कि यह राष्ट्र चेतना का काम शुरू करो यह तो यह जितना भी मेने बोला है यही है जो राष्ट्र चेतना कारेकर आपने यहाँ जो बैनर देखा है यह राष्ट के इतना में पचास काम हमें करने हैं एक काम स्विस बैक का पैसा वापस लाना दूसरा काम किसानों की खेती गोबर गोमूत राधारित करना तीसरा काम अंग्रेजों के बनाए हुए टैक्स के कानून बनरना ऐसे पचास काम उन कामों की जिम्मेदारी स्वामी जी ने मुझे दिये और उसके लिए राष्टिय प्रभारी मुझे दियोक्त किया है तो हम सब आप मिलकर इस काम में भी जुड़ जाए तो जल्दी हो जाएगा होगा तो सही आप जुड़ेंगे तो थोड़ा जल्दी होगा नहीं ज जी से फैलेगा और एक दिन इसमें से भी फॉज लिकले एक फॉज तो योग प्राणायाम करने वादों की दूसरी फॉज इसमें से भी तैयार हो क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो योग प्राणायाम नहीं करना चाहते लेकिन उनको इस काम में इंट्रेस्ट है कि स्विस पैसा लाओ इस देश में, घरीपी मिटाओ, बेरोजगारी मिटाओ, कई लोगों को इंट्रेस्ट एंगोबर गोँवूत्र की खेती करओ, तो वो खिसानों के बीच में है, नौजवानों के बीच में सब तरफ से ये काम चले, तो फिर इस देश में एक बड़ी क्रांटी ह तैयारी में आप में हम सब लगें ऐसी भावना से आप सबको शुबकामनाई देता हूं इशवर से प्रार्दना करता हूं कि आप में शक्ती आए और गुरु पोरिमा की अवसर पर आप अपने अपने गुरु का ध्यान रखते हुए इश्वर के सामने गुरु को रखते आज का दिन वैसे बड़ा पवित्र है आपके सामने दो फोटों है एक चंदरशेखर आजाद का है दूसरा लोकमानी तिलक का है आपको मालूम है आज दोनों का जनम दिन है जनम दिन है नोकमानी बाल गंगाधर तिलक का जनम दिन है नोकमानी बाल गंगाधर तिलक पैदा हुए थे महराश्र में तोनकंड tapped Mantla च्छोटे से गाउं में और चंद्रशेकर आजाद पैदा हुए थे आज ही के दिन मद्य प्रदेश के जाबुआ नाम के एक छोटे से इलाखे अब तो जाबुआ बढ़ा हो गया पहले बहुत चोटा सा था जाबुआ जिला भावरा गाउं तो यह जो एरिया में से निकले ए आपको शायद फालुम है अपने माता पिता की अखेले थे how about aoor छोड़ दिया परिवार चिस है और देश लिए अपने को नोचावर में अनने कहा था कि तू तो मेरा अखेला बेटा है तुझको तो इतना बड़ा किया है गुड़ापे के सहारे के लिए तब चंदर शेकर आजाद का जवाब था कि तेरी जैसी करोड़ों आता हैं इस देश में वो अंग्रेजों की गुलामी में उनको आजाद कराना मेरा पहला करता है यह जवाब था है ऐसे ही लोकमा नितिलक बहुत क्रान तिवीर आप जानते हैं 1905 में जब स्वदेशी आप्दोलम शुरू हुआ तो उसकी सारी नेम इनो नहीं रखी लोकमा नितिलक और लोकमा नितिलक अपने जीवन में सबसे ज़्यादा प्रभावित थे स्वामी कि लिखा 1905 में 11 दिसंबर और उसमें उन्होंने कहा कि स्वदेशी और स्वराज ये दो शब्दों का अर्ध मुझे सब्त्यारत प्रकाश पढ़ने के बाद समझ में आए और उसके बाद ये दोनों शब्द उनके जीवन के शब्द बन गए हर बार वो यहीं कहते थे कि सवराज यतात काया तो स्वदेशी आंपे बढ़ेगा तो वैसे लोगमाने तिलग जनोंने स्वदेशी यांद convicted आगे बढ़ाया आपको और एक ज्रक योंकि सरकार मेंस लोगमाने तिलग लाला लाजади पत्र ऐन और लीपीज चंदृपाल इन तीनों नेताओं को हिट लिस्ट में रखा हुआ था